Hi students, welcome to GATE Academy. कैसे हैं आप लोग? इस लेक्चर में हम लोग ट्रेवलिंग वेव्स पढ़ने वाले हैं। रिफ्लेक्शन कोएफिशिएंट क्या होता है, रिफ्रैक्शन कोएफिशिएंट क्या होता है, वो देखेंगे हम लोग, ठीक है। फिर Surge Impedance Loading जो कि बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है और बहुत कंफ्यूजिंग भी है ना, लोग कंफ्यूज होते हैं, तो वो पढ़ेंगे हम लोग। फिर उसके बाद जो कॉम्पेंसेशन करने से Surge Impedance Loading पे क्या फर्क पड़ेगा, क्या प्रॉब्लम आएगी या क्या कम होगा, ज्यादा होगा, क्या होगा, ये सब चीज हम लोग एनालिसिस करने वाले हैं। गेट में क्वेश्चन पूछता है उस पे, है ना। और हम लोगों को यहाँ पे थ्योरिटिकली हम लोग बहुत ज्यादा नहीं देखने वाले हैं, हम लोगों को बस इतना बेसिकली हम आपको सब पढ़ाएँगे, है ना, एक एक टॉपिक, एक एक पॉइंट, लेकिन वो हम लिखवाएँगे नहीं आपको, है ना। तो आप खुद ही पॉज करके लिख लेना, मेरा कहने का ये मतलब है, बहुत ज्यादा थ्योरी में के अंदर हमको नहीं जाना है, है ना। लेकिन एक भी कॉन्सेप्ट छूटेगा नहीं, ठीक है। कंप्लीट पावर सिस्टम आपका होगा, नाम का बस क्रैश कोर्स है, बस ये आप समझ लो। तो अब यहाँ पे, अ, बात यह आती है कि ट्रेवलिंग वेव्स मतलब क्या, क्या पढ़ेंगे हम लोग, क्या चीज होता है, है ना। तो थोड़ा सा हम आपको पहले बेसिक बता दे रहे हैं, फिर आपको आइडिया खुद ही लग जाएगा कि क्या पढ़ने वाले हैं हम लोग, है ना। देखो, जैसे सपोज करो हमारे पास ये, अ, जनरेटर है, ये जो है ना कुछ हम लोग एसी जनरेट करना चाह रहे हैं, मतलब जो जनरेटर है ये V M sine omega T, correct है। ये ट्रांसमिशन लाइन से कनेक्टेड है, ये ट्रांसमिशन लाइन से कनेक्टेड है। तो सिंपल सी ये बात है कि जैसे ही स्विच को हम लोग क्लोज करेंगे, जैसे ये इधर कहीं पे लोड होगा कहीं पे, अच्छे से समझना है, हम आपको पूरा बेसिक तरीके से समझाने की कोशिश कर रहे हैं। इधर लोड कनेक्टेड है, तो अब यहाँ पे अगर सपोज करो किसी टाइम इंटरवल पे जब t इक्वल टू जीरो को रेफरेंस ले ले रहे हैं, जिस टाइम में ये क्लोज हो रहा है ना उसको रेफरेंस ले रहे हैं, मतलब that is t equal to zero. तो अब जब यहाँ पे अचानक से स्विच को क्लोज करेंगे तो जैसा कि हम आपको बता चुके हैं, तो इस केस में क्या होगा, एक डीसी ऑफसेट भी करंट आएगा, है कि नहीं, एक ट्रांजिएंट आएगा, एसी ट्रांजिएंट नेटवर्क में पढ़े होगे ना, ट्रांजिएंट भी आएगा, मतलब इंडक्टर की वजह से, है ना, जब भी इंडक्टर रहे सर्किट में या कैपेसिटर रहे तो एक ट्रांजिएंट आता है, तो एक ट्रांजिएंट रहेगा दैट इज डीसी ऑफसेट, है कि नहीं, जो कि डीसी इन नेचर रहेगा, करेक्ट है। तो अचानक से जैसे ही क्लोज करोगे ना तो एक बहुत हाई वोल्टेज आ जाएगा, है ना, अचानक से जैसे ही क्लोज करेंगे तो एक बहुत हाई वोल्टेज आ जाएगा, जिसको हम लोग स्विचिंग ओवर वोल्टेज बोलते हैं। शायद आपको याद होगा, शायद आपको याद होगा जो डीसी ऑफसेट था ऐसा था, ठीक है, ऐसा ही था डीसी ऑफसेट। तो अचानक से t equal to zero tends to t equal to zero, देखो तो ये तो बहुत ज्यादा वैल्यू हो गया ना, ये तो ज्यादा वैल्यू है, तो अचानक से एक डीसी में इतना, अ, वैल्यू मतलब वोल्टेज इसके क्रॉस आ जाएगा, तो इसको हम लोग switching voltage, switching over voltage बोलते हैं, है ना, स्विचिंग ट्रांजिएंट, करेक्ट है। एक तो ये हो गया। दूसरा आप ये समझ लो, दूसरा आप ये समझ लीजिए कि यहाँ पे कहीं पे मतलब जैसे एक जो है ना लाइटनिंग सर्ज यहाँ पे गिरा है ना, लाइटनिंग जो होता है ना ट्रांसमिशन लाइन पे गिर गया, ऐसे इसको ट्रांसमिशन लाइन को बचाने के लिए ऊपर में तो ट्रांसमिशन लाइन में सबसे ऊपर में हम लोग क्या रखते हैं, ग्राउंड वायर ही रखते हैं, ये तो शायद आपको पता होगा। लेकिन फिर भी सेफ्टी के लिए हमको एनालिसिस तो करना पड़ेगा ना कि अगर मान लो लाइटनिंग सर्ज यहाँ पे गिर जाएगा तो वो भी कैसे ट्रेवल करेगा यहाँ पे, है कि नहीं। तो इसी सब ट्रांजिएंट की बात करें, स्टीडी स्टेट की बात हम नहीं करेंगे यहाँ पे, आप ये समझ के रखना, ध्यान में रखना आप कि स्टीडी स्टेट की बात हम लोग यहाँ पे नहीं करेंगे, हम लोग ट्रांजिएंट की बात करेंगे। हम लोग इस चीज की बात करेंगे जैसे कि मान लो एक डीसी, ये जो है ना सर्ज जमीन पे गिर गया, मतलब लाइन पे, सॉरी जमीन पे नहीं, लाइन पे एक सर्ज गिर गया, तो ऑब्वियसली कुछ इसी टाइप का होगा ना, मान लो 100 माइक्रो सेकेंड तक सर्ज गिरते रहा जो लाइटनिंग सर्ज है, तो तो कुछ ऐसा ही होगा। या फिर हम लोग वर्स्ट केस में ऐसा भी कंसीडर कर रहे हैं कि इस टाइप का डीसी वोल्टेज अचानक से आ गया ट्रांसमिशन लाइन के अक्रॉस, है ना, ट्रांसमिशन लाइन के थ्रू अचानक से इस टाइप का डीसी वोल्टेज आ गया है कि नहीं। तो इन सब चीज को हम लोग अचानक से कहने का मतलब पता है क्या है, अचानक से कहने का, इसका हम लोग एनालिसिस करेंगे, इसका एनालिसिस करेंगे, है ना। तो ये सब चीज हम लोग को इस क्लास में पढ़ना है, हम लोगों को स्टीडी स्टेट रिस्पॉन्स नहीं देखना है ना, हम लोग ट्रांजिएंट देखेंगे। तो ये जैसे लाइटनिंग सर्ज यहाँ पे गिरा वो है, उसके बाद कुछ सप्लाई डीसी अचानक से डीसी आ गया, उसके मतलब स्टेप सिग्नल के टाइप का है ना, आपको दिख रहा है ना। तो हम लोग इसी टाइप के सिग्नल को एनालिसिस करेंगे। अगर इस टाइप का सिग्नल इस पे मतलब अचानक से इनपुट पे आ जाए तो हम लोग क्या करेंगे, है ना। तो यही सब ट्रांजिएंट है। और अब देखो, क्योंकि ये सब अनडिजायरेबल चीज है, लाइटनिंग कहीं पे दुनिया में देखोगे तो डिजायरेबल हो सकता है, लाइन पे कोई चाहेगा हमारे लाइन पे ज्यादा लाइट, लाइट मतलब लाइटनिंग होना चाहिए, ऐसा तो लाइटनिंग जो है ना ज्यादा बिजली यहाँ पे हमारे लाइन पे ज्यादा गिरना चाहिए, ऐसा तो कोई नहीं चाहेगा, है कि नहीं। तो ये सब अनडिजायरेबल होता है। तो बेसिकली क्या होता है कि अगर मान लो कोई लाइटनिंग सर्ज यहाँ पे गिरे या स्विचिंग ओवर वोल्टेज वाला सर्ज यहाँ पे अचानक से आ जाए, तो ये आगे जाते जाएगा, आगे जाते जाएगा, है कि नहीं। तो जब ये लाइटनिंग के वजह से आगे जाते जाएगा, ये जो सर्ज आगे जाते जाएगा, तो ऐसा आगे ट्रांसफार्मर हो सकता है और भी चीज हो सकता है, तो वो तो डैमेज हो जाएगा ना, वो तो डैमेज हो जाएगा। तो हमको उसको बचाने के लिए ये जो सर्ज का जो बिहेवियर है उसको तो एनालिसिस करना पड़ेगा, उसी के हिसाब से हम लोग प्रो-, प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट, इक्विपमेंट और बाकी सब चीज लगाएँगे, है कि नहीं। तो इस टॉपिक का मतलब ये है, इस टॉपिक में हम लोग ये पढ़ने वाले हैं कि ये सब जो सर्ज है ना ये कैसे जाता है, है कि नहीं, कितना रिफ्लेक्ट करेगा, कितना ट्रांसमिट करेगा, ये सब चीज हम लोग इस टॉपिक में पढ़ने वाले हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है ये, प्रैक्टिकली इंपॉर्टेंट भी होता है। जब आप ज्वाइन, ज्वाइन करोगे कहीं पे तो वहाँ पे देखोगे सेफ्टी इक्विपमेंट सब जो हम लोग बनाते हैं ना, तो इन सबको मेजर करके बनाते हैं, ये सब चीज को ध्यान में रख के हम लोग बनाते हैं, ठीक है। तो आपको उम्मीद है इस टाइप का चीज ये सब समझ में आ गया होगा।
अब देखो ट्रांजिएंट जो होता है ना पावर सिस्टम में, वो तीन टाइप का होता है। कैसे पावर सिस्टम में तीन टाइप का ट्रांजिएंट होता है वो भी हम आपको बता रहे हैं। Power system transient, power system transients, सबसे पहला जो, ये सब याद रखिएगा आप लोग, है ना। थोड़ा थ्योरिटिकल में हम ऐसे शुरू में बोले कि नहीं जाएँगे, लेकिन थोड़ा बहुत तो जाना ही पड़ेगा ना, तभी आपको फील आएगा। सबसे पहला तो है सर्ज। सर्ज मतलब यही अचानक से लाइटनिंग सर्ज गिरा या फिर स्विचिंग ओवर वोल्टेज या स्विचिंग वोल्टेज अचानक से क्लोज कर दिए तो एक डीसी ऑफसेट टाइप का ही वोल्टेज आएगा, है ना। सर्ज ये जो होता है वेरी फास्ट, वेरी फास्ट, है ना, बहुत फास्ट होता है ये सर्ज, करेक्ट है। दूसरा होता है ट्रांजिएंट, दूसरे टाइप का short circuit transient. Short circuit fault होता है तो उस केस में भी तो ट्रांजिएंट होता है ना। Short circuit transients, short circuit transients, ये जो होता है शॉर्ट सर्किट ट्रांजिएंट, ये मॉडरेट होता है, बहुत ज्यादा फास्ट नहीं होता, है ना। तो मीडियम स्पीड हम यहां पे लिख रहे हैं, मीडियम स्पीड इसका। और उसके बाद होता है ट्रांजिएंट स्टेबिलिटी, ट्रांजिएंट स्टेबिलिटी, इन सब तीन टाइप का ट्रांजिएंट होता है बेसिकली पावर सिस्टम में। ट्रांजिएंट स्टेबिलिटी तो ये स्लो होता है, है कि नहीं, ये स्लो होता है। तो देखो आप इन तीनों में अगर आप देखोगे तो सबसे ज्यादा फास्ट कौन सा ट्रेवल करेगा ट्रांसमिशन लाइन के अक्रॉस, है ना। इनफैक्ट हम आपको बता दे रहे हैं सबसे ज्यादा फास्ट तो आपको ऑब्वियस है कि सर्ज ही करेगा, है ना, वोल्टेज सर्ज ही करेगा सबसे ज्यादा फास्ट, है कि नहीं। सर्ज मतलब किसके वजह से होगा, फिर से हम बता रहे हैं, लाइटनिंग सर्ज होगा या फिर स्विचिंग सर्ज होगा, उस टाइप का कुछ होगा सर्ज या, ठीक है। इसका स्पीड जो होता है approximately three into ten to the power eight metre per second होता है। मतलब क्या है कि तीन लाख किलोमीटर पर सेकेंड होता है, ये तीन लाख किलोमीटर पर सेकेंड इसका स्पीड होता है। या फिर आप ऐसे भी समझ सकते हैं 300 किलोमीटर पर मिली सेकेंड होता है इसका स्पीड, करेक्ट है। 300 किलोमीटर पर सेकेंड होता है। स्विचिंग ओवर वोल्टेज हुआ या फिर, अ, जो लाइटनिंग सर्ज हुआ उसका स्पीड 300 किलोमीटर पर मिली सेकेंड होता है। तो आप ही सोचो ये एक मिली सेकेंड में 300 किलोमीटर जाएगा, सोचो आप, है ना, कितना भयानक चीज है ये। तो इसका मतलब ये हो गया कि इस पे हम लोगों को अलग से एनालिसिस करना भी पड़ेगा, क्योंकि ये सारे सिस्टम को डैमेज कर सकता है। आप ये चाहेंगे ना कि जो स्विच, जो लाइटनिंग सर्ज गिरे तो उसका इफेक्ट ट्रांसफार्मर तक नहीं पहुंचना चाहिए, उसका इफेक्ट हमारे लोड तक नहीं पहुंचना चाहिए, ये आप भी चाहेंगे, है कि नहीं। तो इस टॉपिक में हम लोगों को यही सब चीज देखना है, कितने से रिफ्लेक्ट करेगा, कितने से ट्रांसमिट करेगा, कितना वोल्टेज वापस आ जाएगा, रिफ्लेक्ट कर जाएगा, कितना ट्रांसमिट हो जाएगा, और ये सब चीज हम लोग को देखना है, करेक्ट है।
उसके बाद हम आपको यह भी बता चुके हैं कि, अ, ट्रांसमिशन लाइन के केस में, लॉन्ग ट्रांसमिशन लाइन के केस में जो वोल्टेज जो होता है ना वेव के फॉर्म में ट्रेवल करता है, है कि नहीं। स्टीडी स्टेट की बात हम नहीं कर रहे हैं, स्टीडी स्टेट की बात हम लोग इसमें करेंगे भी नहीं, है कि नहीं। तो वेव के फॉर्म में ट्रांसमिट होगा। तो अब उसमें हम लोग वेव का भी इक्वेशन, वेव की भी प्रॉपर्टीज, ये सब चीज लगानी पड़ेगी। बहुत ही सिंपल है, बस आप देखते जाओ, आपको सब समझ में आ जाएगा। तो ट्रेवलिंग वेव्स को पढ़ने के लिए हम लोग जो लॉन्ग ट्रांसमिशन लाइन में कुछ कुछ फॉर्मूला डिराइव किए थे ना, उसका यूज करेंगे हम लोग, है ना। तो उससे आप आसानी से समझ में आ जाएगा आपको। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, गेट के पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछता है। और बहुत लोगों को, ऑल्दो ये बहुत ईजी है, लेकिन थोड़ा सा मैथमेटिकल टर्म इसमें ज्यादा है ना, तो लोगों को थोड़ा सा टफ लगता है ये, है ना। अदरवाइज आप देखिएगा बहुत ईजी है, आपको एक एक चीज समझ में आ जाएगा। बहुत आसानी तरीके से हम कोशिश करेंगे आपको समझाने की, ठीक है। तो थोड़ा सा, अ, लॉन्ग ट्रांसमिशन लाइन में जो हम लोग फॉर्मूला डिराइव किए हुए थे ना, उसको हम रिवाइज करवा दे रहे हैं आपको, तो फील आएगा फिर, है ना। उसी को कंटिन्यू करके ट्रेवलिंग वेव्स पढ़ लेंगे हम लोग, ठीक है। तो देखिए थोड़ा सा फॉर्मूला जो भी पढ़े हुए थे हम लोग लॉन्ग ट्रांसमिशन लाइन के केस में। ये लॉन्ग ट्रांसमिशन लाइन है, सपोज करो this is V S angle delta, V S का मैग्नीट्यूड है, and this is V R angle zero, है ना। फिर यहां से I S था इधर से, और यहां से सपोज करो I R, और ये x इक्वल टू जीरो, और ये क्या है x इक्वल टू एल, ठीक है, x इक्वल टू एल। अब इस केस में देखना आप, एक मिनट, यहां पे देखिए ऐसा था, ये चीज देख चुके हैं। इसमें क्या था, पैरा, ये लॉन्ग ट्रांसमिशन लाइन है, करेक्ट है, long transmission line, parameter distributed होता है कि नहीं। अब इसमें जब पैरामीटर डिस्ट्रीब्यूटेड होता है तो Vx जो हम किसी भी पॉइंट पे निकाले हुए थे Vx, है ना, x मतलब रिसीविंग एंड से हम लोग मेजर कर रहे हैं, तो Vx किसी डिस्टेंस पे हम लोग निकाले हुए थे वो था VR plus IR into ZC by two E to the power gamma X plus VR minus IR into ZC divided by two into E to the power minus gamma X। और ZC क्या था, कैरेक्टरिस्टिक इंपिडेंस। कैरेक्टरिस्टिक इंपिडेंस क्या था, जो वोल्टेज वेव और करंट वेव को जो इंपिडेंस ऑफर होता था ना, दैट वाज कैरेक्टरिस्टिक इंपिडेंस, बता चुके हम, ठीक है। गामा क्या था, प्रोपेगेशन कांस्टेंट, ठीक है। तो ये भी चीज हम लिख दे रहे हैं अभी, आप रुको एक मिनट। तो ये Vx था, Ix क्या होगा, Ix क्या था, बस इसमें ZC से आप डिवाइड कर दो, बस यहां पे माइनस कर दो, तो VR by ZC plus IR divided by two into E to the power gamma X minus VR by ZC minus IR divided by two into E to the power minus gamma X, correct है, ये चीज था।
अब यहाँ पे इसी का यूज करेंगे हम लोग, है ना। बस एक बार आप ये फॉर्मूला देख लीजिए, हमको पता है कि आप में से बहुत लोगों को लग रहा हो कि बहुत कॉम्प्लिकेटेड है ये, लेकिन क्या करें, आप ऐसे पढ़ेंगे या तो ऐसे देखो या फिर और भी कॉम्प्लिकेटेड है, उसमें तो हम जा ही नहीं रहे, वो तो फुल कोर्स में जाएंगे हम, है ना। हम आपको ऐसे ही समझाने की पूरा कोशिश कर रहे हैं, ऐसे ही सब समझ में आ जाएगा आपको, ठीक है। फिर उसके बाद था जेड सी, कैरेक्टरिस्टिक इंपिडेंस। तो कैरेक्टरिस्टिक इंपिडेंस क्या था, आर वन प्लस जे, मतलब बेसिकली कैरेक्टरिस्टिक इंपिडेंस क्या था, Z one by Y one, and this is equal to R1 plus J omega L1 divided by G1 plus J omega C1। और लॉसलेस लाइन के लिए क्या था, लॉसलेस लाइन के लिए R1 equal to G1 equal to 0, तो ये क्या हो गया था, for lossless line, lossless line, uh, ZC क्या है, ZC equal to मतलब R1 equal to G1 equal to 0 है लॉसलेस लाइन के लिए, तो ये आ जाएगा L1 by C1, है ना। Characteristic impedance was L1 by C1। अब अगर आप देखो, अब अगर इसमें L से आप मल्टीप्लाई कर दो, मतलब आप ऐसा देखो यहाँ पे L1 into L divided by C1 into L कर दो, L1 into L divided by C1 into L, तो ये क्या हो जाएगा, total L by C। L1 is inductance per unit length, है ना, तो टोटल L बाय C। तो एक चीज आप नोटिस करो, जो इंपिडेंस लॉसलेस लाइन के लिए जो एक किलोमीटर का है ना, ये सब तो पर किलोमीटर में है ना, वही टोटल के लिए, टोटल लेंथ के लिए, तो मतलब कैरेक्टरिस्टिक इंपिडेंस क्या होगा, independent of length of the line होगा, करेक्ट है। और characteristic impedance in case of lossless line is called surge impedance. Surge impedance के बारे में जस्ट हम वहां पे लॉन्ग ट्रांसमिशन लाइन में लिख दिए हुए थे, डिटेल में एनालिसिस हम लोग यहां पे करेंगे। Surge Impedance का बेसिक डेफिनेशन है ना, बहुत लोगों को नहीं आता है, तो वो चीज डेफिनेशन हम यहाँ पे हम लोग एनालिसिस करेंगे। तो ये हो गया। सिमिलरली एक है, अ, एटेन्यूएशन जो भी था ना, अ, प्रोपेगेशन कांस्टेंट गामा, यहाँ पे तो उसको भी हम लोग को देख लेना चाहिए, यूज होगा इन सब में, यूज होगा ट्रेवलिंग वेव्स में। तो gamma is equal to, uh, under root R one plus J omega L one into G one plus J omega C one था, ठीक है। तो इसमें भी आप देख चुके हैं, डिफरेंट केस हम देखे हुए हैं, लेकिन यहां पे जो यूज होगा वो केस हम आपको बता रहे हैं। इस केस में लॉसलेस लाइन के लिए, for lossless line, for lossless line R one equal to G one equal to zero, तो गामा इज इक्वल टू क्या होना चाहिए, अंडर रूट जे ओमेगा, तो J omega L one into C one and this will be equal to J beta. तो बीटा जो आया था हमारे पास omega under root L one into C one आया हुआ था, याद होगा आपको। और आपको एक चीज और भी याद होगा कि बीटा इक्वल टू क्या था, omega by one by under root L one into C one हम लोग कर सकते हैं, है कि नहीं। और one by under root L one into C one क्या है, स्पीड ऑफ प्रोपेगेशन, बता चुके हैं हम ये, याद रखना। इस पे भी क्वेश्चन होता है, omega equal to one by under root L one C one, इस पे भी क्वेश्चन आता है, ठीक है। तो इसको हम लोग कर सकते हैं ओमेगा डिवाइडेड बाय वीसी, मतलब ओमेगा पर यूनिट लेंथ का ये सारा कुछ एल वन सी वन से पर यूनिट लेंथ, ठीक है। वीसी तो लैम्डा इंटू एफ आ जाएगा।
ठीक है, मतलब टू पाई ओमेगा को टू पाई एफ लिख सकते हो आप, two pi f divided by lambda into f, lambda into f, तो एफ से एफ कैंसिल, तो बीटा इक्वल टू कितना रहेगा, टू पाई बाय लैम्डा रहेगा, करेक्ट है। तो ये सब चीज हम लोग देखे हुए हैं, इन सब पे क्वेश्चन पूछता है GATE में, है कि नहीं, हम लोग डिटेल में देखना। अब आते हैं हम लोग ट्रेवलिंग वेव्स पे, अभी तक हम माहौल बना रहे थे, अब आते हैं हम लोग ट्रेवलिंग वेव्स पे, है ना। बहुत ज्यादा नहीं है, बहुत आसान तरीके से आप समझ में आ जाएगा। इस फॉर्मूला का तो यूज करेंगे हम, है ना। अब देखो, अब यहां पे देखिए ट्रेवलिंग वेव्स, ट्रेवलिंग वेव्स, ये थोड़ा डॉक्टर जैसा हैंडराइटिंग हो गया, लेकिन कोई नहीं, समझ जाओगे ना आप। ट्रेवलिंग वेव्स देखो क्या है कि सपोज करो ये हमारे पास ट्रांसमिशन लाइन है, है ना, x equal to zero receiving end है, V R V S is x equal to L, ये लेंथ कितना है, एल है, ये एल लेंथ है, करेक्ट है। अब अगर आप देखें तो voltage at any distance x, suppose करो ये एक्स है, ठीक है, ये, ये एक्स है और ये डेल एक्स लेंथ है, ठीक है। तो voltage at any distance x अगर आप देख रहे हैं तो एक्सप्रेशन अगर आप देखे होंगे तो क्या था, voltage at any distance x, वो क्या था, V R plus I R into Z C divided by two into e to the power gamma x plus V R minus I R into Z C divided by two into e to the power minus gamma x, है कि नहीं। हम लोग सोर्स किधर लगा रहे हैं, इधर सोर्स लगा रहे हैं, ये सोर्स लगा हुआ है इधर, करेक्ट है। अब इस एक्सप्रेशन को जरा गौर से आपको देखना है। अब आप ये देखिए, इसको आप एक काम करिए, आप इसको एक काम करिए, इसको हम लोग we one dash लिख रहे हैं, V one dash, V one dash क्या वी वन लिख ले रहे हैं, और इसको हम लोग वी वन डैश लिख ले रहे हैं, ठीक है। थोड़ा डिफरेंट है ना ये, V R plus I R Z C, V R minus I R Z C, तो डिफरेंट है, है कि नहीं। तो V one dash V one. अब अगर आप यहां पे देखिए तो वी वन अगर आप देखेंगे, वी वन को आप जरा सा देखो, एक्सप्रेशन बस नोटिस करो, V R plus I R into Z C divided by two into e to the power gamma x. अब आप ये बताओ कि अगर यहां पे एक्स, अगर एक्स यहां पे डिक्रीज हो रहा है, एक्स डिक्रीज होने का मतलब क्या है, एक्स डिक्रीज होने का मतलब है सोर्स से लोड की तरफ जाना, है ना। एक्स डिक्रीज होने का मतलब है एक्स इक्वल टू एल तो यहां पे सोर्स पे है, एक्स इक्वल टू जीरो यहां पे लोड पे है, तो डिक्रीज होने का मतलब सोर्स से लोड की तरफ जाना, करेक्ट है। तो एक्स जब डिक्रीज करेंगे हम लोग तो इस केस में क्या होगा, we one क्या होगा, वी वन क्या होगा, डिक्रीज होगा। एक्स जब डिक्रीज होगा, e to the power gamma x है, तो जब एक्स डिक्रीज होगा तो वी वन भी डिक्रीज होगा, है कि नहीं। मतलब हम ये बोल सकते हैं कि इस डायरेक्शन में वोल्टेज डिक्रीज होते जा रहा है, वोल्टेज वेव डिक्रीज होते जा रहा है, तो इसका मतलब हम ये बोल सकते हैं कि, अ, इंसिडेंट हो रहा है इस डायरेक्शन में। जिस डायरेक्शन में वोल्टेज डिक्रीज होता है ना, उसी डायरेक्शन में तो इंसिडेंट हो मतलब माना जाता है। कैसे? तो देखो एक एग्जांपल देखो, सपोज करो यहाँ पे हम 16 वोल्ट लिए, है ना, यहाँ पे रेसिस्टेंस है, यहाँ पे रेसिस्टेंस है, यहाँ पे रेसिस्टेंस है, ऐसे ये 2 ओम है, 3 ओम है, 4 ओम है और ये करंट है 1 एम्पियर, ठीक है। तो अगर आप यहाँ पे देखेंगे, अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे वोल्टेज कितना रहेगा, 14 वोल्ट, यहाँ पे वोल्टेज कितना रहेगा, 3 मतलब 11 वोल्ट, ऐसे करके इधर वोल्टेज डिक्रीज हो रहा है। तो हम ये बोल सकते हैं ना कि ये वोल्टेज इधर इंसिडेंट हो रहा है, है कि नहीं? तो जिस डायरेक्शन में वोल्टेज डिक्रीज करेगा due to attenuation, due to attenuation है ना, जिस डायरेक्शन में वोल्टेज डिक्रीज करेगा उसी डायरेक्शन में हम लोग क्या मानेंगे कि वोल्टेज इंसिडेंट हो रहा है, है ना। एक छोटा छोटा कॉन्सेप्ट हम आपको बताना चाह रहे हैं, ठीक है। तो ये जो है ना, ये वोल्टेज इंसिडेंट हो रहा है from source to load, correct है। सिमिलरली V1 dash के बारे में अगर आप देखेंगे, V1 dash के बारे में अगर आप देखेंगे तो V1 dash क्या होगा, VR minus IR into ZC divided by 2 into E to the power minus gamma X. Same आपको ऐसे देखना है। अगर इस केस में x अगर इंक्रीज होगा, x इंक्रीज होने का मतलब क्या है, x इंक्रीज होने का मतलब है from load to source, load to source. अब इस केस में अगर x इंक्रीज होगा तो इस केस में अगर x इंक्रीज होगा इसका मतलब क्या होगा, V1 डैश क्या होगा, ये डिक्रीज होगा, x इंक्रीज होगा तो माइनस गामा x है ना, तो ये V1 डैश, अ, डिक्रीज होगा। मतलब इसको हम लोग क्या बोल सकते हैं, इसको मतलब देखो इस टाइप, मतलब जैसे देखो ये इस डायरेक्शन में इंसिडेंट हो रहा है, करेक्ट है। और अगर इसको देखें तो सोर्स से मतलब लोड से सोर्स, इसको अगर देखें तो लोड से सोर्स की तरफ ये मैग्नीट्यूड इसका डिक्रीज हो रहा है, मतलब हम ये बोल सकते हैं कि लोड से सोर्स की तरफ ये इंसिडेंट हो रहा है, है कि नहीं। तो हमारे पास दो चीज है, पहला ऐसा है कि लोड से, मतलब देखो दोनों चीज के बारे में हम स्पेसिफिकली आपको बता रहे हैं। पहला ऐसा है कि सोर्स से लोड की तरफ इंसिडेंट हो रहा है और ये ऐसा है कि लोड से सोर्स की तरफ इंक्रीज हो रहा है, मतलब लोड से सोर्स की तरफ इंसिडेंट हो रहा है, करेक्ट है। मतलब एक टाइम पे हमारे पास दो वेव है, मतलब एक सोर्स से लोड की तरफ गया और दूसरा क्या है, लोड से सोर्स की तरफ आया है ना। इसका मतलब रिफ्लेक्शन हुआ होगा तभी तो आ रहा होगा ना इधर, आप समझ रहे हो मेरी बात, इसका मतलब रिफ्लेक्शन हुआ होगा, है ना। इसी चीज को हमको एनालिसिस करना है, समझ रहे हैं ये चीज, इसी चीज को हमको एनालिसिस करना है और वही कर ही रहे हैं। तो आप जरा सा एक मिनट और भी गौर फरमाएँ, Vx तो ऐसा था, ठीक है, तो Vx को हम ऐसे लिख सकते हैं, Vx can be written as, एक मिनट रुक जाओ, Vx को हम कैसे लिख सकते हैं? तो देखो अब Vx को हम ऐसा लिख सकते हैं, Vx is equal to V1 plus V1 dash लिख सकते हैं ना, इसको V1 और ये V1 dash. अगर Ix भी आप देखो, जो कि एक्सप्रेशन आप देख चुके हो, Ix क्या था, Ix क्या था वो भी देखिए आप, Ix था VR by ZC plus IR into E to the power gamma X plus, नहीं सॉरी माइनस था यहाँ पे, minus V R by Z C minus I R divided by two into E to the power minus gamma X, यही तो था, है ना। तो इसको आप ऐसा लिख सकते हो, आई एक्स को आप ऐसा लिख सकते हो, आई एक्स को आप ऐसा लिख सकते हैं कि ये V one by Z C, क्यों V1 क्या है, V R plus I R Z C by two है, तो डिवाइडेड बाय जेड सी अगर करोगे तो V R by Z C plus I R divided by two, V R by Z C plus I R divided by two भी था, यहाँ पे मिस्टेक हो गया, तो ये हो गया V one by Z C. फिर उसके बाद देखो V R by Z C minus I R, तो V R by Z C, V R by Z C minus I R divided by two करें तो इसको वी वन डैश हम लोग कर सकते हैं, V one dash by Z C. समझ रहे हैं ये चीज? तो आप ये देखिए, तो आप अगर एक चीज नोटिस करें तो V1 क्या था, V1 था इंसिडेंट वोल्टेज, इंसिडेंट वोल्टेज है कि नहीं, जो कि सोर्स से लोड की तरफ जा रहा था। V1 dash क्या था, रिफ्लेक्टेड वोल्टेज, रिफ्लेक्टेड वोल्टेज ये क्या था, जो कि लोड से सोर्स की तरफ आ रहा था, याद है ना, जस्ट अभी बताएँ दो तीन मिनट पहले। सिमिलरली अगर हम लोग इसको ऐसे लिखें, आई एक्स को अगर हम लोग ऐसे लिखें तो this is I one plus I one dash लिख सकते हैं हम लोग इसको। तो मतलब देखो I one क्या है, I one को हम लोग क्या लिख सकते हैं, I one is incident current, incident current, I one is incident current and I one dash क्या है, I one dash क्या है, I one dash is reflected current, I one dash is reflected current, I one dash is reflected current, correct है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब देखो I one ये भी याद रखिएगा, इन सब पे क्वेश्चन आगे कम हो लगता है कि मतलब हो सकता है कि आगे आए ये इसका expression, V one by Z C and I one dash is equal to minus V one dash by Z C, minus V one dash by Z C, है ना, याद रखिएगा ये चीज। इतना क्लियर है, मतलब ये कोई फॉर्मूला आपको याद नहीं रखना है, समझना है, अभी आपको समझना है सब कुछ, ठीक है। एक इंसिडेंट होगा, दूसरा रिफ्लेक्टेड होगा, करेक्ट है। तो इंसिडेंट और रिफ्लेक्टेड का थोड़ा एक्सप्रेशन भी आपको समझ में अगर आ जाए तो अच्छा ही होगा याद रखने के लिए आगे के लिए, ठीक है। तो अब आप देखिए नेक्स्ट, देखो हम लोग ऑल्दो अभी गेट वेट के लिए आपको क्रैश कोर्स बता रहे हैं ना, पढ़ा रहे हैं ना, लेकिन आपको अगर इतना ये सब चीज जान जाओगे ना तो एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग आपको आएगी, है ना। फिर आईएएस हुआ, आईएएस हुआ, हर जगह का क्वेश्चन आप लोग कर सकते हो आराम से, ठीक है। Trust us, trust GATE ACADEMY, है ना। देखो अब यहाँ पे क्या होगा, जैसा कि अभी तक आप करते आ रहे हो और उम्मीद है कि आपके ट्रस्ट पे खरा भी हम लोग उतर रहे हैं, आपको मतलब प्रोवाइड भी कर रहे हैं ढांडे सर के सुपर्ब लीडरशिप में, ठीक है। तो चलो ठीक है, इसमें अब आगे देखिए, इसमें अब आगे देखिए, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, है ना, कोई दिक्कत नहीं है। तो इसको जरा सा अगर नेटवर्क के फॉर्म में आप देखेंगे ना तो अच्छे से आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। अगर इसको नेटवर्क के फॉर्म में आप देखें तो आपको अच्छे से ये समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो देखिए आप, हमारे पास जो ट्रांसमिशन लाइन है, हमारे पास जो ट्रांसमिशन लाइन है, लॉसलेस ट्रांसमिशन लाइन की हम लोग बात कर रहे हैं, है कि नहीं? लॉसलेस ट्रांसमिशन लाइन की बात कर रहे हैं हम लोग। तो मतलब लॉसलेस ट्रांसमिशन लाइन की बात करें तो ट्रांसमिशन लाइन करीब ऐसा होगा। लॉसलेस ट्रांसमिशन लाइन की बात कर रहे हैं तो उसमें रेसिस्टेंस तो होगा ही नहीं, है ना, कुछ इस टाइप का होगा। और ये सपोज करो यहाँ पे लोड लगा हुआ है, है ना, यहाँ पे लोड लगा हुआ है, this is V S and this is V R, suppose करो ऐसा है। अब जो कैरेक्टरिस्टिक इंपिडेंस है, अब जो कैरेक्टरिस्टिक इंपिडेंस है for lossless line is surge impedance, हम ये बता चुके हैं Surge Impedance के बारे में, फिर से अभी देखेंगे डिटेल में, ठीक है। और Surge Impedance जो था, जैसे सपोज करो L one C one, L one C one, L one C one है, ऐसे बहुत सारा है, ऐसे मान लो। तो Surge Impedance जो होगा लेंथ से तो इंडिपेंडेंट था, तो इतने, इतने का कितना हो जाएगा Surge Impedance, under root L one by C one. और पूरे का भी Surge Impedance अगर देखें तो ये कितना होगा, under root L one by C one ही होगा, करेक्ट है। Surge impedance is independent of length of the line, ध्यान में रखना इस चीज को, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो हम इस पूरे को रिप्लेस करके हम नॉर्मल सा कुछ ऐसा बना सकते हैं ना, नॉर्मल सा हम ऐसा बना दें, दिस इज जेड सी, ठीक है, और ये यहाँ पे जेड एल, ये जेड एल आ जाएगा, है कि नहीं। ये क्या है, कैरेक्टरिस्टिक इंपिडेंस। और लॉसलेस के लाइन, लाइन के केस में, लॉसलेस के केस में जेड सी इक्वल टू क्या होना चाहिए, under root L by C. ये चीज आपको हम बता रहे हैं, surge impedance Z C is equal to under root L by C in case of lossless. याद रखिए लॉसलेस बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत काम आएगा ये, है ना, बहुत ज्यादा काम आएगा, इस चीज को याद रखिएगा। Characteristic impedance is just surge impedance in case of lossless line, बार बार हम बोल रहे हैं। अब इसमें देखिए, इसमें देखिए अब V1 यहां से इंसिडेंट हुआ था, एक इंसिडेंट वोल्टेज था V1, अभी जस्ट देखें, और V1 डैश क्या था, रिफ्लेक्टेड वोल्टेज। V1 डैश क्या था, रिफ्लेक्टेड वोल्टेज। V1 डैश क्या था यहां पे, V1 डैश रिफ्लेक्टेड वोल्टेज, ठीक है। V1 डैश क्या था, रिफ्लेक्टेड वोल्टेज। तो V1 यहां पे इंसिडेंट हुआ और V1 डैश यहां से रिफ्लेक्ट कर गया होगा किसी पॉइंट से। देखो एक चीज हम आपको बता रहे हैं, नॉर्मल सा चीज, अगर आप जैसे देखो पानी में सिक्का कोई रखा हुआ है, ठीक है, अगर आप बाहर से देखोगे तो सिक्का थोड़ा ऊपर उठा हुआ दिखेगा। क्यों ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जो वेव जा रहा है ना, है कि नहीं, जो वेव जा रहा है वो पानी मीडियम अलग है, एयर मीडियम अलग है, तो वहाँ से रिफ्लेक्ट कर जा रहा है कुछ, है ना, इसीलिए रिफ्लेक्शन वहाँ पे हो रहा है, इसी वजह से वो जो सिक्का है वो थोड़ा ऊपर आपको दिखाई दे रहा है, करेक्ट है, स्ट्रेट नहीं जा पा रहा है क्योंकि रिफ्लेक्शन हो रहा है। तो जहाँ पे मीडियम चेंज होता है ना वहाँ पे रिफ्लेक्शन होता है किसी भी वेव का, ये चीज तो आप जानते होंगे, जहाँ पे भी मीडियम का चेंज होगा वहाँ पे रिफ्लेक्शन होगा। अगर वोल्टेज वेव है तो भी, करंट वेव है तो भी, साउंड वेव है तो भी, लाइट वेव है तो भी, कोई भी वेव है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है तो भी, है ना, तो रिफ्लेक्शन होगा। अगर Z C equal to Z L नहीं है तो डेफिनेटली रिफ्लेक्शन होगा, लेकिन Z C equal to Z L है तो मीडियम में तो कोई चेंज होगा ही नहीं, एकदम कोई रिफ्लेक्शन नहीं, डायरेक्ट यहाँ पे ट्रांसमिशन ही होगा। इतना समझ गए? तो अभी मान के चलिए रिफ्लेक्शन है तो we one dash. अब अगर देखो कि यहाँ पे देखो वी वन और वी वन डैश सेम तो नहीं है, वी वन और वी वन डैश सेम तो नहीं है, तो कुछ रिफ्लेक्शन हुआ और कुछ ट्रांसमिशन होगा, है कि नहीं? तो सपोज करो वी डबल डैश ट्रांसमिट हुआ, है कि नहीं? सिंपल चीज को रखना है। हम एक सेंटेंस को बहुत बार बोलते हैं, हमको लगता है कि आप इरिटेट भी हो जाते होगे इस चीज से, एक सेंटेंस हम बहुत बार बोलते हैं, लेकिन क्या करें यार, क्या करें, मतलब आदत है, कोशिश करेंगे हम चेंज करने की इसको। I one इधर है, अब I one dash reflect कर रहा है, है कि नहीं? तो यहाँ पे आई डबल डैश ट्रांसमिट होगा, सिंपल जैसा वोल्टेज वैसा करंट, है कि नहीं? तो अब अगर आप देखें, अगर आप यहाँ पे लिखना चाहें इसका इक्वेशन, तो जो इंसिडेंट हो रहा है तो कुछ रिफ्लेक्टेड करेगा और कुछ ट्रांसमिट करेगा, है ना? V double dash is transmitted. Same with current, I one कुछ जो इंसिडेंट कर रहा है तो कुछ रिफ्लेक्ट करेगा और कुछ क्या करेगा, ट्रांसमिट करेगा, है कि नहीं? तो इसको आपको थोड़ा सा ध्यान में देखना है। लेकिन, लेकिन एक चीज हम यहाँ पे बता रहे हैं कि अगर देखो यहाँ से इस डायरेक्शन में देख रहे हो, ये चीज हम लोग फुल कोर्स में बहुत डिटेल में देखने वाले हैं, लेकिन अभी अगर उसमें उतना जाएँगे तो टाइम लग सकता है ना, तो इसलिए हम लोगों को थोड़ा सा प्रिसाइज रखते हुए सब कुछ को पढ़ना है, चाहे क्वेश्चन कहीं से भी आए तो वो सॉल्व होना चाहिए, है ना। तो अब यहाँ पे देखो कि जो, अ, वी वन डैश है, इधर रेफरेंस हम लोग यहाँ से इस डायरेक्शन में ले रहे हैं, है कि नहीं? वी वन डैश इस डायरेक्शन में, तो अगर रेफरेंस उल्टा ले लें, है कि नहीं, ये मान के चले कि सोर्स से लोड की तरफ जो है ना, अ, करंट जा रहा है, वोल्टेज जा रहा है, तो क्या होगा, अगर ये V one dash I one dash है तो ये उल्टा हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, है कि नहीं? मतलब अगर यहाँ से यहाँ तक 16 वोल्ट मेजर कर रहे हो आप, तो फिर, अ, देखो इस डायरेक्शन में अगर देखो 16 वोल्ट अगर है तो मतलब इस डायरेक्शन में आप देखो, सिंपल सी बात है, इस डायरेक्शन में अगर ड्रॉप है तो इस डायरेक्शन में क्या है, गेन है, है ना। तो एक को साथ अगर, एक को साथ अगर प्लस, एक के साथ अगर प्लस लिखते हैं तो दूसरे के साथ माइनस आपको लिखना पड़ेगा, है कि नहीं। तो मतलब अगर रेफरेंस आप चेंज कर दो, कैलकुलेशन पर्पस से हम आपको बोल रहे हैं, थोड़ा सिंपल हमारे पास एक्सप्रेशन निकल जाएगा, इसलिए हम ऐसा कर रहे हैं, ठीक है। तो इसी चीज को थोड़ा दूसरे के फॉर्म में हम लिखना चाह रहे हैं, इसी चीज को हम दूसरे फॉर्म में लिखना चाह रहे हैं। ये थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा आप लोग, ये देखिए ऐसा है, दिस इज जेड सी, ये Z L, Z C Z L, ठीक है। इधर से I one current जा रहा है। अब देखो यहाँ पे क्या था, वी डबल डैश, और ये करंट क्या था, I double dash transmitted, correct है। और इस डायरेक्शन में अगर हम लोग देखें अब यहाँ पे तो माइनस वी वन डैश आ जाएगा, क्योंकि इस डायरेक्शन में तो वी वन डैश था, तो उल्टे डायरेक्शन में minus V one dash, similarly ये यहाँ पे माइनस आई वन डैश आ जाएगा, है कि नहीं, रेफरेंस उल्टा हो गया। तो अब अगर इस, ये इससे पता है ऐसा क्यों करते हैं, इससे हमारे पास एक अच्छा रिलेशन आ जाता है। रिलेशन मतलब ट्रांसमिटेड कोएफिशिएंट ऑफ वोल्टेज का रिलेशन आ जाएगा, ट्रांसमिटेड कोएफिशिएंट ऑफ करंट का रिलेशन आ जाएगा, इसलिए हम ऐसा करते हैं। तो अब अगर आप यहाँ पे देखें तो इसको हम लोग लिख सकते हैं V one is equal to minus V one dash plus V double dash. Similarly I one is equal to minus I one dash plus I double dash, correct है। बस हो गया, अब क्या ये खत्म हो गया, टॉपिक ही खत्म हो गया, इतना ही था बस, है ना। तो अब अगर आप देखेंगे तो V डबल डैश को हम लोग कर सकते हैं V one plus V one dash, I double dash को हम लोग कर सकते हैं I one plus I double dash. बस देखो अब बढ़िया से देखना, बढ़िया से देखना है। ये क्या कर दिया हम, ये मिस्टेक हो गया। इसको हम लोग लिख सकते हैं, करंट को लिख सकते हैं, एक मिनट रुको, V डबल डैश को हम लोग लिख सकते हैं V one plus V one dash, है ना। I double डैश को हम लोग लिख सकते हैं, I double डैश को लिख सकते हैं I one plus I one dash, I one plus I one dash. अब अगर देखें I one plus I one dash, अब देखिए यहां पे क्या है, आई डबल, इसको दूसरे कलर से लिखते हैं, अब तो हमारा रिजल्ट आने का टाइम आ गया है। V double I double dash को V double dash by Z L लिख सकते हैं हम लोग, है ना। V double dash, V double dash इसके क्रॉस का वोल्टेज है, V डबल डैश इसके क्रॉस का वोल्टेज है, तो V double dash by Z L हम यहां पे लिख सकते हैं, ठीक है। इक्वल टू I one को क्या था, I one क्या था, तो V one by Z C था, I one is V one by Z C, I one is V, अब वो कहां चला गया, I one, I one is V one by Z C, हम ये बता चुके हैं, थोड़ा सा देख ले, रुको हम ढूंढ के तुमको बता ही रहे, कहां गया। देखो I one is V one by Z C, I one is V one by Z C, I one dash is minus V one dash by Z C, ठीक है। I one dash is है ना, ऐसा हो गया। और फिर उसके बाद अगर यहाँ पे देखिएगा तो plus minus V one dash by Z C, यही है ये। इसका मतलब आप यहाँ पे कैसे इसको लिख सकते हो, V double dash by Z L, इसको आप ऐसे लिख सकते हैं V double dash by Z L is equal to V one by Z C minus V one dash by Z C, है कि नहीं? सिंपल सा एक बस डिराइव करना है, बाकी तो अपने आप आ जाएगा आपको, है ना। हम आपको बता रहे हैं ना, देखते रहना, पावर सिस्टम को सबसे आसान बनाना है हम लोगों को। V double dash by Z L को हम लोग लिख सकते हैं V one by Z C, V one by Z C minus V one dash, है ना। तो we one dash हम लोग, हम लोग यहां से देखें तो क्या हो सकता है, V double dash minus V one, है ना। तो इसको लिख सकते हैं V double dash minus V one, है कि नहीं। We one dash को लिख सकते हैं V double dash minus V one divided by Z C. तो मतलब यहां पे क्या हो जाएगा, V double dash by Z L is equal to V one by Z C minus V double dash by Z C plus V one by Z C, ऐसा हम लोग कर सकते हैं। मतलब V double dash को इकट्ठे ले आओ आप, तो V double dash को अगर इकट्ठे ले लें तो one by Z L plus one by Z C, V double dash को इकट्ठे ले लें one by Z L plus one by Z C is equal to two V one by Z C, two V one by Z C. इसका मतलब अब यहां पे क्या हो जाएगा, V double dash by V one can be written as two Z C से Z C cancel, two Z L by Z L plus Z C, two Z L by Z L plus Z C. V double dash by V one is equal to two Z L by Z L plus Z C. रट लो इसको, याद कर लो इसको, बार बार डेरिवेशन करने की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट इसको याद रख लो। V double dash क्या है, लोड तक जो वोल्टेज गया, ट्रांसमिटेड वोल्टेज। V one क्या है, इंसिडेंट वोल्टेज है ना। तो इसको हम लोग बोलते हैं ट्रांसमिटेड कोफिशिएंट ऑफ वोल्टेज, है कि नहीं। इसका यूज देखेंगे हम लोग, आपको बताएंगे इसमें क्या होता है ट्रांसमिटेड कोफिशिएंट ऑफ वोल्टेज। तो two Z L by Z L plus Z C is transmitted coefficient of voltage, correct है। तो this is called transmitted, transmitted coefficient of voltage, this is called transmitted coefficient of voltage. इसको याद रखना, इसमें गेट में आएगा, इसमें हर पेपर में आएगा क्वेश्चन इससे, ठीक है। तो transmitted coefficient of voltage is cleared. Now अब क्या हम लोग को देखना है, अब देखिए कुछ अब तो हो गया, अब तो कुछ है ही नहीं। V double dash अब क्या देखें, V one plus V one dash है कि नहीं। V one से दोनों साइड डिवाइड कर दो आप, है ना। तो divided by V one divided by V one divided by V one, तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, V double dash by V one is equal to one plus V one dash by V one, one plus V one dash by V one. तो इसका मतलब अब यहां पे क्या होना चाहिए, इसका मतलब अब यहां पे क्या होना चाहिए, V one dash by V one, इसका मतलब यहां पे क्या होना चाहिए, V one dash by V one, V one dash by V one is equal to V double dash by V one minus one, है कि नहीं? V1 dash by V1 को हम लोग लिख सकते हैं V double dash by V1 minus one. तो इसका मतलब ये क्या हो जाएगा, इसका मतलब क्या हो जाएगा, V1 dash by V1 is equal to V1 dash by V1 is equal to two Z L by Z L plus Z C minus one, है ना। तो इसका मतलब इसको आप कैसे लिख सकते हो, Z L minus Z C divided by Z L plus Z C, Z L minus Z C divided by Z L plus Z C. तो ये है ट्रांसमिटेड कोएफिशिएंट ऑफ वोल्टेज, और ये V1 dash क्या था, रिफ्लेक्टेड करंट था ना, मतलब सॉरी रिफ्लेक्टेड वोल्टेज था ना। तो V1 dash by V1 is reflected coefficient of voltage, correct है। V1 dash by V1 is V1 dash by V1 is reflected coefficient of voltage, reflected coefficient of voltage. इस सबको रटे रहना है, याद रखना है, डायरेक्ट फॉर्मूला याद है, मतलब क्वेश्चन आएगा reflected, reflected coefficient of voltage, reflected coefficient of voltage. तो V1 dash by V1 is, uh, equal to ZL minus ZC divided by ZL plus ZC। इसके बारे में हम और भी आपको बताना चाहेंगे कि जब भी लॉसलेस लैंड है तो ZC is equal to ZS and that will be equal to under root L by C, है ना। समझ रहे हो मेरी बात? तो इतना समझ में आ गया ट्रांसमिटेड कोएफिशिएंट ऑफ वोल्टेज और reflected coefficient of voltage is cleared. अब करंट के बारे में भी तो देखना पड़ेगा ना हम लोगों को। तो देखो अब कुछ नहीं है करंट के बारे में यार, करंट में तो आप ऐसे ही निकाल सकते हो, यहाँ पे इसी से देख लो, चलो इसी से देख लो आप। V1 dash को आप लोग क्या लिख सकते हो, minus I one dash into Z C लिख सकते हैं। I one dash क्या था याद है, I one dash क्या था, I one dash था minus V one dash by Z C, है कि नहीं। तो V one dash क्या हो जाएगा, minus I one dash into Z C, minus I one dash into Z C divided by V one क्या हो जाएगा, V one को हम लोग क्या लिख सकते हैं, मतलब, अ, अगर देखो याद होगा तो I one को क्या लिख सकते थे, V one by Z C था, V one by Z C था, है ना, V one by Z C था। तो ये यहाँ पे क्या हो जाएगा, V one by Z C था, तो इसको हम लोग कैसे, अच्छा एक चीज हम आपको बता देना चाह रहे हैं यहाँ पे ही, आगे कैलकुलेशन समय दिक्कत हो सकता है। देखो हम जो ट्रांसमिशन लाइन लिए हुए थे ऐसा था, ZC ये था, है कि नहीं, ये ZC था और ये क्या था, ZL था, है ना। तो अब जो यहाँ पे करंट जा रहा है वो I1 अगर है, तो जो I1 आया, जो इंसिडेंट वोल्टेज V1 था, इंसिडेंट वोल्टेज V1 था, तो V1 divided by जो सबसे पहले इंपिडेंस आ रहा है, है ना, जो सबसे पहले इंपिडेंस को देखेगा वो है यहाँ पे, ठीक है। I1 is equal to V1 by ZC है, वेव की तरह ट्रेवल कर रहा है ना, ये वेव की तरह ट्रेवल कर रहा है ना, तो जो सबसे पहले मीडियम आएगा उसी को पहले कंसीडर करेगा ना ये, तो इसलिए I1 is equal to V1 by ZC है यहाँ पे, ये नोटिस करो, I1 is equal to V1 by ZC, ठीक है, याद रखिएगा ये चीज। तो अब यहाँ पे देखें हम लोग V1 को देखें तो I1 into ZC, है ना। And, uh, this is equal to Z L minus Z C divided by Z L plus Z C, ठीक है। इसका मतलब अगर आप देखेंगे तो Z C Z C cancel, तो I one by I one dash by I one, I one dash is reflected current, ठीक है। This is equal to Z C minus Z L by Z L plus Z C, है ना। और एक चीज हम आपके लिए खुद छोड़ दे रहे हैं जो कि आपको क-, पता करना है, खुद से डिराइव करना है, है ना। वो है यहाँ पे, वो है यहाँ पे, वो क्या है यहाँ पे, वो चीज हम आपको बता रहे हैं, ठीक है। वो है यहाँ पे double dash by I one क्या होगा, तो that will be equal to two Z C by Z L plus Z C, है ना। ये है reflected coefficient of current, reflected coefficient of current, reflected, reflected coefficient of current, reflected coefficient of current. और ये क्या है, ये है transmitted coefficient of current, okay, transmitted coefficient of current, ठीक है। तो ये चीज आप लोग ध्यान में रखिएगा, याद रखिएगा। एक फॉर्मूला, मतलब ये सब फॉर्मूला हम फिर से एक जगह लिख दे रहे हैं ताकि आप उतने चीज को याद रखना, ठीक है, उतने चीज को आप लोग याद रखना। देखो सबसे पहला था V double dash by V one, ये क्या था, ट्रांसमिटेड कोएफिशिएंट ऑफ वोल्टेज, और ये क्या था, two Z L by Z L plus Z C, correct. Similarly second क्या था, तो V one dash by V one, ये क्या था, रिफ्लेक्टेड कोएफिशिएंट ऑफ वोल्टेज, तो this is equal to Z L minus Z C by Z L plus Z C, ठीक है। सिमिलरली थर्ड अगर देखें, अगर दोनों में देखो वोल्टेज वाले में जेड एल ही ऊपर में डोमिनेटिंग है ना, इसमें जेड एल है, इसमें Z L minus Z C है ना, बस याद रखने का तरीका। अब I double I one dash by I one क्या था, I one, I one dash by reflected coefficient of current, this is equal to Z C minus Z L by Z C plus Z L, okay. और फोर्थ अगर देखें तो V, मतलब I double dash, I one double dash by I one अगर हम लोग देखें तो two Z C by Z L plus Z C, two Z C by Z L plus Z C, two Z C by Z L plus Z C, है ना। तो इतना चीज है, इन इतने चीज को आपको याद रखना है, है ना। इसी का एप्लीकेशन है, इसी में डिफरेंट टाइप्स का क्वेश्चन पूछा जाता है, जो कि अभी हम लोग सब कुछ डिस्कस करने वाले हैं कि क्या-क्या टाइप का क्वेश्चन पूछेगा। Surge Impedance भी अभी हम लोग डिस्कस करेंगे। तो उम्मीद है कि आपको इतना ये सब चीज समझ में आ गया होगा, है ना।
देखो अब इसमें जब तक आप इसका एप्लीकेशन ना देखो, इसका कुछ कुछ चीज ना देखो, मतलब इसमें जो है ना जब तक आप ये ना देखो कि कहाँ यूज होता है, क्या होता है, इसका क्या मतलब है, तब तक आपको फील नहीं आएगा, है ना। तो वो भी देखना जरूरी है। देखिए अब एग्जाम्पल के लिए, जैसे अगर जब तक आप एग्जाम्पल नहीं देखोगे ना तो आपको पता नहीं चलेगा कि इसका यूज कहाँ पे होता है, कैसे होता है, क्या होता है ना। तो देखो आप एग्जाम्पल एक सपोज करो ये ट्रांसमिशन लाइन है, है ना, और, अ, फिर एक केबल है, ठीक है, केबल, अंडरग्राउंड केबल, और ये ओवरहेड ट्रांसमिशन लाइन है, है ना, ट्रांसमिशन लाइन। जस्ट एग्जांपल हम एक बता रहे हैं, अच्छे से समझिएगा इस चीज को। जहां पे डाउट हो तो टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लो, डाउट क्लियर हो जाता है। वहां पे बहुत सारे बच्चे हैं जो एकदम पढ़ाई कर रहे हैं मस्त तरीके से, ठीक है, तो आप लोग भी ज्वाइन कर लो। देखो आप, ऐसा है कि ओवरहेड ट्रांसमिशन लाइन का जो Surge Impedance होता है ना वो करीब चार सौ एम, चार सौ ओम होता है, ठीक है, करीब 400 ओम। हम डेरिवेशन नहीं कर रहे हैं, आपको बता रहे हैं, याद रखिएगा ये चीज। 400 से 500 के बीच में होता है, तो 400 आप मान लो, 400 आप ये मान लीजिए। केबल का जो होता है कैरेक्टरिस्टिक इंपिडेंस या Surge Impedance is approximately 50 ohm, correct है, याद रखना ये चीज। अब ये आप सपोज करो कि एक सर्ज गिरा है यहाँ पे 100 किलो वोल्ट का, करेक्ट है, यहाँ पे 100 किलो वोल्ट का सर्ज यहाँ पे गिरा, तो अब यहाँ पे ट्रांसमिटेड, अब जो केबल में जो वोल्टेज जाएगा वो कितना आएगा, है कि नहीं। आपसे यहाँ पे पूछ रहा है कि V double dash अब यहाँ पे कितना आएगा, केबल में जो वोल्टेज आएगा वो कितना आएगा, तो वो भी आप देख लीजिए यहाँ पे। तो देखो V double dash by V one, तो हम लोग अभी देख चुके हैं V double dash by V one यहाँ पे क्या है, V double dash by V one is equal to two Z L by Z L plus Z C. तो V double dash by V one is two Z L, तो two into Z L is equal to fifty divided by Z L plus Z C. तो Z L plus Z C मतलब यहाँ पे कितना हो जाएगा, 450 हो जाएगा, है कि नहीं, इतना ही होगा ना, 400 और मतलब 400 प्लस 50 क्या होगा, 450। तो इसका मतलब V double dash यहाँ पे कितना होना चाहिए, 100 डिवाइडेड बाय 450, 100 डिवाइडेड बाय 450 into V one यहाँ पे कितना है, 100 किलो वोल्ट, 100 किलो वोल्ट। तो अगर हम लोग देखें यहाँ पे तो इसका आंसर कितना आना चाहिए, एक मिनट रुक जाओ, हम आपको बता रहे हैं, कैलकुलेटर का थोड़ा सा यूज करना पड़ेगा हमको। 100 डिवाइडेड बाय 450, ये आ गया 22.22 किलो वोल्ट, है कि नहीं, ऐसा आ गया। मतलब आप यहां पे ये चीज देखिए कि जो, जो, जो लाइटनिंग वेव गिर रहा है ना ट्रांसमिशन लाइन पे, इसका इफेक्ट केबल पे कम पड़, पड़ रहा है ना, इसका इफेक्ट केबल पे यहाँ पे कम आ रहा है, यहाँ पे 100 किलो वोल्ट आ रहा है, लेकिन इसका इफेक्ट यहाँ पे 22.2 किलो वोल्ट ही आया। अब अगर आप एक चीज और भी नोटिस करें, सपोज करिए कि इधर कहीं पे, कहीं पे और जो है ना, कहीं पे और कोई अब जो है ना लोड आ गया इधर, इधर सपोज करो लोड हम कनेक्ट कर दिए और लोड का इंपीडेंस आप सपोज करो यहाँ पे कितना है, 10 ओम है। तो अब इसमें लोड में इसका इफेक्ट कितना आ जाएगा, सपोज करो V2 double dash, हमको ये पता करना है, करेक्ट है। तो अब इस केस में देखेंगे तो V2 double dash by, ये तो इसके लिए इंसिडेंट वोल्टेज यहाँ पे जो वोल्टेज है वही आएगा ना, आप समझ रहे हो मेरी बात, इसके लिए इंसिडेंट वोल्टेज जो यहाँ पे जो वोल्टेज है वही आएगा, और वो कितना है 22.22 किलो वोल्ट। तो 22.22 kilo volt divided by 2 Z L by Z L plus Z C, तो 2 इंटू जेड एल यहाँ पे कितना है 10 ohm divided by Z L plus Z C यहाँ पे कितना हो जाएगा 60, 50 प्लस 10 इज 60, करेक्ट है। तो इसका मतलब यहाँ पे कितना हो जाएगा V2 double dash is equal to, uh, 20 हो जाएगा ना, यहाँ पे 20 डिवाइडेड बाय 60 इंटू 22.22। तो ये देखते हैं ये कितना किलो वोल्ट आया, तो वो भी हम लोग देख लेते हैं, इंटू 20 डिवाइडेड बाय कितना है 60, तो ये कितना आ जाएगा 7.4 किलो वोल्ट, 7.4 किलो वोल्ट है ना। कैलकुलेशन देख लेना आप लोग। मतलब यहाँ पे ऐसा है, इस चीज को प्रैक्टिकली आप देखो, इंजीनियर की तरह सोचना है आपको। अब ऐसा है ना इसमें कि जैसे देखो ट्रांसमिशन लाइन में 100 किलो वोल्ट का, अ, वो सर्ज गिरा है, लाइटनिंग सर्ज, इसका इफेक्ट केबल पे तो कम ही पड़ा। अगर केबल ट्रांसमिशन लाइन को केबल से टर्मिनेट कर रहे हैं तो इसका इफेक्ट केबल पे कम पड़ा। मतलब अब केबल के बाद अगर लोड आप लगा दो तो केबल के बाद लोड लगा देंगे तो फिर इसका सर्ज का जो इफेक्ट है ना यहाँ पे और भी कम पड़ रहा है, इसका मतलब है कि नहीं। मतलब ये है जब हिल स्टेशन की तरफ आप जाते हो ना तो हिल स्टेशन में जो है ना ज्यादा लाइटनिंग वाइटनिंग होता है, ज्यादा बरसात का मौसम होता है, है ना, अच्छा मौसम होता है ज्यादातर, तो उसमें लाइटनिंग भी ज्यादा गिर सकता है वहां पे, है ना। अब लाइटनिंग ज्यादा होता है वहां पे तो उसमें उस केस में क्या करते हैं, जनरली जो ओवरहेड ट्रांसमिशन लाइन है उसको हम लोग टर्मिनेट करते हैं केबल में, समझ रहे हो ये मेरी बात। Overhead transmission line are generally terminated into cable to reduce the effect of किसका, सर्ज का, करेक्ट है। तो इतना समझ में आ गया आपको, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, है ना। तो इस चीज को ध्यान में रखना। तो एक तो ये चीज हो गया, इस टाइप का भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। इसमें भी इसी क्वेश्चन में आप लोगों से और भी कुछ कुछ चीज पूछा जा सकता था कि, आ, मतलब जो है ना, अब ये बताओ, अब ये बताओ कि यहाँ पे रिफ्लेक्टेड वोल्टेज कितना आएगा, आपसे ये भी पूछ सकते हैं, यहाँ पे रिफ्लेक्टेड वोल्टेज कितना आएगा, तो ये भी चीज आप निकाल सकते हो, या तो फॉर्मूला से निकाल लो, इस फॉर्मूला से निकाल लो, या फिर जितना इंसिडेंट हुआ, जितना ट्रांसमिट, ट्रांसमिट हुआ उसमें माइनस करके आप यहां से निकाल सकते हैं, है कि नहीं। तो आप ऐसे भी आपसे ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। आईएएस में सब्जेक्टिव में एक बार इस पे 10 मार्क्स का क्वेश्चन पूछा हुआ था, है ना। तो इतना आपको समझ में आ गया। अब इसी में किस टाइप का आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है वो भी हम आपको बता रहे हैं।
वो भी हम आपको बता रहे हैं। एक मिनट आप कृपया छोड़ो इसको, आप ऐसे देखो, एक ऐसा होता है कि सपोज करो एक लाइन है, ये सपोज करो इसका इंपिडेंस है जेड सी वन या जेड एस वन लेते हैं ना, जो Surge Impedance है जेड एस वन यहां पे लेते हैं सेम, और ये दो लाइन में टर्मिनेट हो रहा है, ठीक है, ये दो लाइन में टर्मिनेट हो रहा है, ये दो लाइन में टर्मिनेट हो रहा है, Z S two Z S three, ये दो लाइन में इधर जाके कहीं पे टर्मिनेट हो रहा है, ठीक है, इधर। आपसे ये पूछेगा यहाँ पे, जैसे इसमें हेडिंग लिखना है तो one line terminated into two lines. अब इस केस में रिफ्लेक्टेड वोल्टेज क्या होगा, दोनों में करंट क्या होगा, तो ये सब चीज आप लोगों से पूछा जा सकता है, पूछता है आईएएस के केस में पूछता है, गेट में पूछता है बहुत बार, है ना। तो अगर आप यहाँ पे देखेंगे, अगर आप यहाँ पे देखेंगे, सपोज करो हम लोग क्या कर रहे हैं, वोल्टेज यहाँ पे V1 incident हो रहा है, इसमें, अ, V2 double dash transmit हो रहा है, इसमें V मतलब इसके अक्रॉस है ये यहाँ पे ट्रांसमिट हो रहा है, और यहाँ पे, अ, V3 double dash इसके across voltage V3 double dash आ गया है कि नहीं। अब यहाँ पे देखो बेसिकली, अब आपको यहाँ पे देखना है कि कैसे करें हम लोग, तो इस केस में आप लोग कैसे करिएगा ना, तो अब इस केस में क्या, one line is terminated into two lines, है ना। अब अगर आप यहाँ पे देखेंगे, देखो ऐसे तो डिफरेंट मेथड है, डिफरेंट मेथड है, लेकिन जल्दी से करने के लिए हम और भी आसान तरीके से आपको बता रहे हैं ताकि क्वेश्चन आपको सारा सॉल्व हो जाए, करेक्ट है। देखो ये दोनों लाइन पैरेलल में होना चाहिए क्योंकि जो वोल्टेज आएगा वो तो दोनों के क्रॉस आएगा सेम, है ना। तो इसका मतलब आप अगर देखें तो ZL equivalent अगर हम लोग देखें, ZL equivalent देखें तो ZS2 parallel ZS3 आना चाहिए, ZS2 parallel ZS3 आना चाहिए। मतलब यहां पे क्या है, ZS2 into ZS3 divided by ZS2 plus ZS3, है ना, ZS2 into ZS3 divided by ZS2 plus ZS3 आना चाहिए, है कि नहीं। अब देखो यहां पे देखिए इसी चीज को ऐसा हम कर सकते हैं, यहां पे, अ, ZS1 है और फिर इसके ZL के जगह पे हमारे पास क्या है, ZL के जगह पे हमारे पास ZL equivalent हमारे पास ये है। अब तो कुछ है ही नहीं, है ना, अब तो यहां पे आप डायरेक्ट ही कर सकते हैं। अब यहां पे V double dash by कितना है, V1 is equal to two into two into ZL equivalent is ZS2 into ZS3 divided by ZS2 plus ZS3 divided by, uh, क्या होना चाहिए, ZS1, है ना, ZL plus ZC था, है ना, तो ZS1 और फिर ZS2 into ZS3 divided by ZS2 plus ZS3, है ना। तो इसी को अगर आप सॉल्व कर लें, इसी को अगर आप सॉल्व कर लें तो अब यहां पे क्या आ जाएगा, तो V dash, V double dash, V double dash by V1 is, this is transmitted coefficient of voltage, correct है। तो V double dash by V1 is equal to 2ZS2 ZS3 divided by ZS1 ZS2 plus Z S one Z S three plus Z S two Z S three, है कि नहीं? ऐसा हो जाएगा V double dash by V one. अगर Z S two, Z S one, Z S two, Z S three से डिवाइड कर लो आप, तो अल्टीमेटली आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, तो V double dash by V one is equal to two divided by Z S one divided by one by Z S one plus one by Z S two plus one by Z S three, आप ऐसे भी लिख सकते हैं। अब अगर आप देखो तो V double dash आपको पता चल गया, ठीक है, V double dash आपको पता चल गया, तो V double dash पता चल गया, तो V double dash यहां से जो आगे जाएगा वही है, तो ये दोनों तो पैरेलल में है, तो ये भी V double dash और ये भी इसके क्रॉस भी V double dash. अगर आपको करंट अब इसमें पता करना है तो V double dash by Z S two कर लेना, इसमें करंट पता करना है तो V double dash by Z S three कर लेना, जो पता करना है वो कर लेना, है ना, क्या प्रॉब्लम है इसमें। उसके बाद यहां पे ऐसा भी अगर क्वेश्चन को बहुत अजीब टाइप का, टफ टाइप का बनाना हो ना, कॉम्प्लिकेटेड टाइप का बनाना हो ना, तो पता है क्या करेगा, जेड एस टू के जगह पे एल और सी दे देगा, ठीक है, तो एल और सी दे देगा तो under root L by C करके आप जेड एस टू पता कर सकते हो। जेड एस थ्री में एल और सी दे, दे देगा तो अंडर रूट करके आप जेड एस थ्री पता कर सकते हैं। सिमिलरली जेड एस वन पता कर सकते हैं under root L by C करके, अगर एल और सी के फॉर्म में दिया रहे तो। समझ गए इतना ये सब चीज। तो इस टाइप का भी क्वेश्चन आप लोगों से पूछा जा सकता है। ये, ये ऐसे तो हमको नहीं लगता है कि गेट में, हाँ शायद पूछ सकता है, आईईएस में भी पूछता है, मोस्टली सब्जेक्टिव में पूछता है ऐसा, है ना, लेकिन गेट में भी पूछा जा सकता है डायरेक्ट फॉर्मूला पे, है ना। अब देखो जैसे जो, जो फॉर्मूला हम आपको बताया ना, चार फॉर्मूला, उस पे कुछ और एग्जाम्पल जिससे और भी आपको अच्छे से समझ में आ जाए, ठीक है। देखो अब इस पे कुछ और एग्जाम्पल। अब ऐसा है कि सपोज करो एक लाइन है, ठीक है, और ये आ, जैसे जेड एस वन यहां पे है और ये शॉर्ट सर्किट हो गया, मतलब short circuited at one end, at load end या मतलब एट वन एंड हम लोग बोल सकते हैं। इस केस में क्या होगा, तो इस केस में देखिए अगर सपोज करो हम वोल्टेज यहां पे क्या लगाए हम लोग V, मतलब जो भी इंसिडेंट वोल्टेज सोचो आप, इंसिडेंट वोल्टेज सपोज करो V1 है, है ना, तो ट्रांसमिटेड वोल्टेज यहां पे क्या होना चाहिए, तो V double dash by V one is equal to two Z L by Z L plus Z C होगा। जेड सी के जगह पे जेड एस वन है, तो इसका मतलब जेड एल यहां पे कितना है, जीरो है, Z L equal to zero है, तो इसका मतलब वी डबल डैश यहां पे कितना होना चाहिए, जीरो। तो मतलब क्या होगा कि कोई भी वोल्टेज मतलब यहां पे जाएगा ही नहीं, सारा का सारा वोल्टेज रिफ्लेक्ट हो जाएगा। कैसे रिफ्लेक्ट होगा वो भी आप देखिए यहाँ पे, वो भी आप देखिए यहाँ पे कैसे रिफ्लेक्ट होगा। अब जैसे देखो मतलब रिफ्लेक्टेड का देखो आप V1 dash by V1 अगर आप देखेंगे V1 और शॉर्ट सर्किट है तो आउटपुट वोल्टेज ऐसे भी तो जीरो ही होना चाहिए ना। V1 dash by V1 अगर देखें तो ZL minus ZC divided by ZL plus ZC है कि नहीं, ZC की जगह पे ZS1 है, है ना, तो ZL क्या है, जीरो है, ZL यहां पे जीरो है, ZL is zero, zero minus जीरो माइनस जेड सी क्या है यहाँ पे, जेड सी यहाँ पे, अ, Z C Z S one minus Z S one divided by Z L and Z S one, तो ये कितना आ जाएगा माइनस वन, है कि नहीं। तो ऐसा ही है वी डबल डैश यहाँ पे वी वन डैश अब यहाँ पे कितना रहेगा माइनस वी वन, मतलब ये जितना जा रहा है उतना ही रिफ्लेक्ट भी कर जाएगा शॉर्ट सर्किट के केस में। समझ गया ये चीज। अब उसके बाद देखो, अब उसके बाद एक और भी केस देखिए, एक जो इंपॉर्टेंट केस हमको जो लगता है ना, जैसे अगर मान लो ट्रांसफार्मर पे क्या इफेक्ट आएगा, ठीक है, वो भी चीज हम चाहते हैं कि आपको बता दें। अब देखो जैसे ट्रांसफार्मर सपोज करो ऐसा है, ये सपोज करिए कुछ इस टाइप का है, मतलब लोड इज ऐसे करके, load end is terminated into, terminated into an inductance, inductance, induct, मतलब ट्रांसफार्मर को आइडियली तो हम लोग इंडक्टेंस से ही रिप्रेजेंट करते हैं ना, इंडक्टिव ही होता है ना, तो वही चीज हम आपको बताना चाह रहे हैं यहाँ पे क्या होगा। सपोज करो ऐसा है, ठीक है, हम वोल्टेज यहाँ पे सपोज करो जो इंसिडेंट वोल्टेज आ रहा है ना, जो इंसिडेंट वोल्टेज आ रहा है ना, ऐसे जो इंसिडेंट वोल्टेज आ रहा है वो सपोज करो यूनिट स्टेप है, अचानक से वोल्टेज आया, मतलब इंसिडेंट वोल्टेज सपोज करो इस टाइप का, अचानक से वोल्टेज आया और ये कांस्टेंट रह गया, तो this is equal to suppose करो वी वन बाय एस, लाप्लास में तो यही होगा, और एस एल इसका इंपिडेंस है। तो आप अगर यहाँ पे देखें तो यूनिट स्टेप का क्या होता है लाप्लास ट्रांसफॉर्मेशन, यही होता है ना, यू, अ, मतलब वी वन बाय एस होता है ऐसे, यूटी का Laplace is one by S, लेकिन वी वन है, इसको आप वी वन यूटी कर सकते हैं, वी वन यूटी, तो वी वन यूटी का क्या हो जाएगा वी वन बाय एस। तो अब इस केस में देखिए, और ये सपोज करो जेड एस है, है कि नहीं, जेड सी ले लो, एस से कंफ्यूज मत होना, तो जेड सी ले लेते हैं। अब देखते हैं कि अगर ये वोल्टेज वी वन अचानक से आया तो इस लोड पे जो इंडक्टिव लोड है यहां पे किस टाइप का वोल्टेज आएगा, कितना आएगा वोल्टेज, है ना, ये आपको देखना है। तो देखना है यहां पे कि वी डबल डैश अगर आप देखेंगे तो V double dash by V one जो होना चाहिए two into S L divided by S L plus Z C होना चाहिए, two into S L divided by S L plus Z C होना चाहिए, करेक्ट है। तो अब अगर आप यहां पे देखेंगे, अब अगर आप यहां पे देखेंगे तो वी डबल डैश को हम लोग क्या लिख सकते हैं, two into S L divided by S L plus Z C into V one क्या है, वी वन बाय एस है, लाप्लास में वी वन बाय एस है, इनपुट वोल्टेज जो इंसिडेंट वोल्टेज है वी वन बाय एस है। तो अब इसका मतलब अगर आप देखें, इसका मतलब देखें तो इसको इससे कैंसिल कर दो तो मतलब क्या है two V one into one by Z C plus S L आया, ओके, तो अब इसको हम और भी सॉल्व कर सकते हैं, एल से डिवाइड कर सकते हैं दोनों साइड, तो two V one by L तो ऊपर में भी है ना, यहाँ पे एल, यहाँ पे ऊपर में इंडक्टेंस, ठीक है, तो एल से ऊपर नीचे डिवाइड कर दो तो one divided by S plus Z C by L आ जाएगा, one divided by S plus Z C by L आ जाएगा। मतलब वी डबल डैश जो आ जाएगा, जो इंडक्टिव लोड है उसके अक्रॉस जो वोल्टेज चला जाएगा वो कितना रहेगा, टू वी वन इंटू, यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो e to the power minus, uh, T by, मतलब माइनस ए टी होता है। जैसे आप देखो, uh, e to the power minus A T U T, इसका लाप्लास क्या होता है, one by S plus A, है कि नहीं, one by S plus A. तो अगर आप यहाँ पे देखेंगे one by S plus A अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो यहाँ पे कितना होना चाहिए, one by S plus A अगर होगा तो one by S plus A, तो ए की जगह पे माइनस ये एल बाय जेड सी आप यहाँ पे कर सकते हो, ठीक है, यू टी। इस टाइप का वी डबल डैश आया है कि नहीं, इस टाइप का वी डबल डैश आया। अब आप यहाँ पे सोचना है आप लोगों को, आप देखना, आप कैलकुलेशन भी कर सकते हो, हम आपको बेसिक आइडिया दे रहे हैं, खुद से भी कैलकुलेशन करने की कोशिश करिएगा आप लोग। अब हम आपको एक यहाँ पे बेसिक आइडिया दे रहे हैं, अगर t टेंड्स टू जीरो देखें हम लोग, t टेंड्स टू जीरो अगर हम लोग देखें, t टेंड्स टू जीरो होने कहने का मतलब क्या होता है आपको पता है, t टेंड्स टू जीरो होने का मतलब t tends to just zero से जस्ट पहले यूटी का t इक्वल टू जीरो पे तो वन बाय टू हो जाता है वैल्यू, है ना। तो जीरो से जस्ट पहले की बात करें तो अब यहाँ पे देखिए आप v डबल डैश जो होगा वो टू वी वन होगा, है कि नहीं, टू वी वन होगा, t tends to zero put करेंगे तो ये तो वन ही रहेगा ना, तो टू वी वन आ गया यहाँ पे, तो टू वी वन आ गया। तो मतलब ऐसा है कि जो भी इंसिडेंट यहाँ पे होगा ना तो इसके अक्रॉस टू वी वन वोल्टेज आ जाएगा। और ट्रांसफार्मर को भी जनरली हम लोग इंडक्टर से ही रिप्रेजेंट करते हैं, शायद आपको याद होगा रिएक्टेंस डायग्राम सब में और बाकी सब चीज में देखे होंगे आप, है ना। मतलब जितना भी इंसिडेंट वोल्टेज आएगा ना ट्रांस, मतलब जो भी ट्रांसफार्मर के अक्रॉस डबल आ जाएगा, है कि नहीं। तो मतलब डबल वोल्टेज आ सकता है ट्रांसफार्मर के अक्रॉस, तो मतलब इंसुलेशन सब फेल हो सकता है। तो इसी वजह से हम लोग को ट्रेवलिंग वेव सब जो है ना पढ़ना बहुत जरूरी होता है, और उसी के हिसाब से हम लोग प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट जो होता है ना उसको हम लोग इंस्टॉल करते हैं, करेक्ट है। तो इतना उम्मीद है कि आपको ये सब चीज समझ में आ गया होगा और याद रखना इन सब चीज को, ठीक है, बहुत जरूरी होता है आपको ये सब चीज समझना। अब हम आपको बता रहे हैं इसमें Surge Impedance Loading या Surge Impedance क्या होता है, क्योंकि देखो इस सब पे अब आज तक जितना भी जो भी एग्जाम है, बस GATE की बात हम नहीं कर रहे हैं, चाहे कोई भी एग्जाम हो, जो अगर आप अच्छे से समझ गए होंगे ये सब चीज, एक एक कॉन्सेप्ट, एक एक चीज अगर आपको याद हो गया होगा, समझ भी गए होंगे, सबसे इंपॉर्टेंट है समझना, तो अब आपसे एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा, चाहे आप कहीं की भी बात कर लो, GATE की करो, ईएस की करो, एएस की करो, इंटरव्यू की करो, कहीं की करो, है ना, तो नहीं छूटेगा। बस आप आराम से पढ़ाई करो और जो भी दिक्कत हो तो आप मेरे से पूछो, ठीक है।
अब हम लोग इसमें पढ़ेंगे Surge Impedance Loading, जो कि बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और Surge Impedance Loading पे लोड को अगर लगाते हैं, मतलब Surge Impedance Load पे अगर लोड जो एंड है ना, अगर वहां पे Surge Impedance के बराबर अगर लोड लगा देते हैं तो फिर क्या होगा, क्या एडवांटेज होता है, क्या डिसएडवांटेज होता है, कंपनसेशन सबसे, सब कुछ यहां पे हम लोग देखने वाले हैं in case of Surge Impedance। बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो अच्छे से देखो आप लोग, ठीक है। Surge Impedance और ये सब, और हम ये उम्मीद करते हैं कि जो भी पहले, इस सबसे पहले जो, जो भी लेक्चर हो चुका रहता है ना, तो आप लोग अच्छे से पढ़ चुके रहते हो, रिवीजन करके फॉर्मूला आपको याद रहता है। क्योंकि आप अगर ये सोचोगे ना कि डायरेक्ट हम यही देखें तो हाँ ठीक है, अगर आप डायरेक्ट इसी पे आ रहे हो तो इसका मतलब है कि इसके पहले वाला टॉपिक आपको आता है, है ना, अगर डायरेक्ट आप इसी टॉपिक पे आ रहे हो। अदरवाइज अगर नहीं आता है तो जाके एक बार देख लेना, आपको सब समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो अब हम लोग देखेंगे Surge Impedance Loading, उससे पहले हमको देखना है Surge Impedance, ठीक है। Surge Impedance, Surge Impedance क्या होता है, Surge Impedance, ठीक है। Surge Impedance क्या होता है वो देखिए आप, एक second, this is Surge Impedance, ये क्यों नहीं मिट रहा है? Surge Impedance आपको ये हम बता चुके हैं कि लॉसलेस लाइन के केस में जो इंपिडेंस ऑफर होता है ना, वही Surge Impedance होता है, ठीक है। तो वो डेफिनेशन था, तो वो चीज आप में भी हो सकता है कि आप ना समझे हो, ठीक है, तो वो समझ लो अब अच्छे से। लॉसलेस लाइन कहने का मतलब आर है ही नहीं लाइन में, ठीक है। लॉसलेस लाइन कहने का मतलब आइडियल लाइन है कि नहीं, आइडियल लाइन कहने का मतलब Surge Impedance is associated with ideal line, ideal, correct है। इस टाइप का है ये ट्रांसमिशन लाइन, और सपोज करो यहां पे लोड कोई लगा हुआ है, ओके, ये क्या है, L1 है, ये C1 है, ये L1 है, ये C1 है, ये L1 है, ये C1 है, और ऐसे ही है ना। अब ऐसा है यहां पे, अब ऐसा है यहां पे कि सपोज करो, अच्छा यहां पे आप ऐसे मान लो इस टाइप पे, करेक्ट है। अब आप इस केस में ये मान सकते हैं कि सपोज करो यहां पे अचानक से एक लाइटनिंग सर्ज गिरा, ठीक है, अचानक से एक लाइटनिंग सर्ज गिरा, तो ऑब्वियसली वो जो लाइटनिंग सर्ज गिरेगा उससे पहले तो ये स्विच ओपन, ओपन था, मान के चलो t equal to zero पे ये स्विच क्लोज हुआ, तो जब लाइटनिंग सर्ज गिरेगा यहां पे तो इधर से फ्लो होना स्टार्ट करेगा, तो इनिशियली इंडक्टर कैपेसिटर सब तो अनचार्ज है, है कि नहीं? इनिशियली इंडक्टर कैपेसिटर सब तो अनचार्ज है, हम रेफरेंस इसी पॉइंट को लेके चल रहे हैं। तो इनिशियल इंडक्टर और कैपेसिटर सब तो अनचार्ज है, तो जैसे जैसे करंट यहाँ पे जैसे जैसे मतलब टाइम बढ़ेगा ना, जैसे वोल्टेज सर्ज हुआ, इंसिडेंट हुआ, तो जैसे जैसे टाइम बढ़ेगा तो ये जो है ना इंडक्टर चार्ज होना स्टार्ट होगा, है ना। तो चार्ज होना स्टार्ट हुआ तो इसमें energy half L I square store होना स्टार्ट हुआ, करेक्ट है। अब ये जो एनर्जी स्टार्ट हुआ वो एनर्जी जो स्टोर हुआ इंडक्टर में वो कैपेसिटर को देगा। आपको पता है कि इंडक्टर और कैपेसिटर जो है ना, जिसको जो रिक्वायरमेंट होता है एक दूसरे को पूरा करते हैं, है कि नहीं। लैगिंग रिएक्टिव पावर इंडक्टर को चाहिए तो कैपेसिटर देगा, कैपेसिटर को लीडिंग रिएक्टिव पावर चाहिए तो वो इंडक्टर देगा, करेक्ट है। म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग है दोनों में, ठीक है। तो एनर्जी इसमें स्टोर हुआ तो वो इसको देगा, तो एक टाइम के बाद सपोज करो half C V one square इसमें एनर्जी आ गया, इंडक्टर कैपेसिटर का एनर्जी इतना ही होता है। फिर उसके बाद थोड़ी देर के बाद ये एनर्जी फिर इसको, ये एनर्जी फिर इसको, ये एनर्जी फिर इसको, ये एनर्जी फिर इसको, ऐसे देते देते जो इफेक्ट ऑफ सर्ज है वो लोड पे पहुंचेगा, है कि नहीं। ऐसे एनर्जी को ट्रांसफर, ये ट्रांसफर करते करते लोड पे पहुंचेगा। तो अब Surge Impedance क्या होता है, तो इक्विलिब्रियम कंडीशन में, इक्विलिब्रियम कंडीशन में, इक्विलिब्रियम मतलब क्या, जब सिस्टम, जब सिस्टम सेटल हो चुका है, ठीक है, उस कंडीशन में इक्विलिब्रियम कंडीशन मतलब क्या, जब दोनों का एनर्जी स्टोरेज सेम हो, ये समझ लो बस, दोनों का एनर्जी स्टोरेज सेम हो, दोनों में सेम एनर्जी स्टोर्ड हो, तो उस कंडीशन में क्या होगा, one by two half L one into I, I one square equal to one by two C one into V one square, ऐसा हम लोग बोल सकते हैं। हम आपको एकदम सिंपल लैंग्वेज में बताने की कोशिश कर रहे हैं, है ना। आप ऐसा बोल सकते हो half L one into I one square is equal to, ऐसा इक्विलिब्रियम कंडीशन में जब दोनों का एनर्जी सेम है, मतलब one by two, one by two cancel, मतलब V one square by I one square is equal to हम लोग क्या कर सकते हैं, L one by C one यहाँ पे कर सकते हैं, है कि नहीं। मतलब आप यहाँ पे देखेंगे तो V one by I one हम लोग क्या कर सकते हैं, under root L one by C one, और यही तो Surge Impedance है, Z S, V one by I one, V one is voltage wave, I one is current wave, तो इन दोनों के वजह से जो इंपिडेंस ऑफर होगा, इन दोनों को जो इंपिडेंस ऑफर होगा, that impedance will be called <coughs> sorry, that impedance will be called Surge Impedance, correct है। तो Surge Impedance के बारे में बस इतना है, ये चीज समझ में आ गया होगा Surge Impedance का बेसिक डेफिनेशन। और यहाँ पे आप एक चीज देखिए, जो Surge Impedance को हम कैसे लिख सकते हैं, Z S is equal to क्या है, under root L one by C one. ये क्योंकि इस सब पे क्वेश्चन पूछता है इसलिए आपको देखना पड़ेगा। ये Z S is equal to L one by C one, अगर आप इसको एल लेंथ के लिए देखो तो L one into L divided by C one into L, L one into L divided by C one into L. कहने का मतलब आप यहाँ पे टोटल एल बाय सी, ये हम दो चार बार आपको बता चुके हैं। तो Surge Impedance जो पर किलोमीटर लेंथ का होगा वही टोटल लेंथ का होगा। बहुत इंपॉर्टेंट है, गेट में क्वेश्चन पूछता है। तो Surge Impedance हर पॉइंट का, हर ल-, मतलब हर पर किलोमीटर जितना होगा, मतलब सेम रहता है throughout the transmission line Surge Impedance same रहेगा, ये चीज समझ के रखना। तो ये जो Surge Impedance होता है ये होता है 400 किलोमीटर, मतलब 400 हर्ट्ज, मतलब इंपिडेंस है, यूनिट ओम होना चाहिए, 400 ओम होता है फॉर ओवरहेड लाइन, ठीक है, for overhead line, for overhead line. और ये होता है 50 ohm for underground cable, 50 ohm for underground cable, underground cable, ठीक है। तो ये चीज याद रखिएगा, ये हो सकता है कि छोटे मोटे एग्जाम में पूछा जाए, गेट में तो खैर नहीं पूछेगा ये, मतलब इसका वैल्यू गेट में नहीं। गेट बहुत अच्छा एग्जाम होता है, गेट में जो ये, ये जो छो-, छोटा मोटा चीज होता है ना वो आपसे नहीं पूछेगा। गेट में हमेशा आपसे कॉन्सेप्ट पूछने, अ, पूछेंगे वो, है ना, आपको सब कुछ आना चाहिए, इसलिए हम आपको बता रहे हैं। देखो क्रैश कोर्स है तो हम ऐसा भी कर सकते थे कि फॉर्मूला हम डायरेक्ट लिखवा देते, लेकिन कैसे, ऐसे तो आपको समझ ही में नहीं आता है ना। आपको तो ऐसा चाहिए ना कि मतलब आपको तो मतलब आपको क्या सबको ऐसा चाहिए ना, और जो रैंक होल्ड, होल्डर है उनको तो ऐसा है कि पूरा बैकग्राउंड भी पता होना चाहिए, है ना। गेट में कहीं से भी क्वेश्चन आ सकता है, बेसिक कॉन्सेप्ट आपका स्ट्रांग रहना बहुत जरूरी है, करेक्ट है। बेसिक स्ट्रांग, अ, रहेगा तो किसी भी एग्जाम के बारे में आप सोच सकते हो। अभी आप टेंशन क्या ले रहे हो, अभी बस गेट के लिए अच्छे से करो तैयारी, गेट में अच्छा रैंक आ जाएगा, कहीं अच्छे जगह, जगह भगवान करे प्लेस हो जाओ, फिर उसके बाद आईएएस की तैयारी करना मस्त तरीके से, ठीक है, फिर आईएएस की तैयारी करना, ठीक है। तो बस ये हो गया, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो Surge Impedance में अब और भी छोटी मोटी बात और भी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बात हम आपको कुछ बताना चाह रहे हैं। इस पे तो क्वेश्चन आएगा ही आएगा, Surge Impedance तो बहुत इंपॉर्टेंट है, डेफिनेशन वाइज आप ये समझ में आ गया होगा आपको, है ना। अब देखो, अब देखिए आप सपोज करिए कि ये हमारे पास ट्रांसमिशन लाइन है, ये हमारे पास ट्रांसमिशन लाइन है, ये कैपेसिटर नहीं समझना, ये ट्रांसमिशन लाइन है, और इधर जो है ना ये लोड कनेक्टेड है, दिस इज लोड, ये लोड है, दिस इज लोड, करेक्ट है। और आप ये देखिए this is L one C one, L one C one, L one C one, और वो लोड है, है ना। और एक चीज देखिए, अब Surge Impedance के बारे में हम आपको क्या बताएँ, Surge Impedance independent of load होता है, मतलब इतने का जितना Surge Impedance होगा, बहुत बढ़िया चीज अभी आपको समझ में आएगा, इतने का जितना Surge Impedance होगा वो क्या रहेगा, under root L one by C one, और यही पूरे लेंथ का Surge Impedance रहेगा, क्योंकि, जो होता है ना, surge impedance is independent of length of the line, correct है। तो अब आप अगर ये देखिए, क्या इसमें कहीं पे जे का टर्म आ रहा है? जे का टर्म तो नहीं आ रहा है ना। मतलब जैसे अगर आप देखो Z is equal to R plus J X है ना, तो J कहने का मतलब है कि इंडक्टिव है कि नहीं, और ये R कहने का मतलब है रेसिस्टिव है ना, कोई इमेजिनरी पार्ट यहां पे नहीं है। मतलब यहां पे ये देखो, यहां पे आप ये देखिए कि इस लाइन में क्या है ना, इस लाइन में रेसिस्टेंस नहीं है, लेकिन रेसिस्टेंस जैसा फुल्ली फील दे रहा है, है कि नहीं। तो ये एक आइडियल कंडीशन होता है। आइडियल कंडीशन कैसे होता है कि रेसिस्टेंस में का जो पावर फैक्टर आप देखेंगे वोल्टेज करंट, उसका तो यूनिटी होता है, है ना, लेकिन उसमें लॉस होता है सारा कुछ। लेकिन इस केस में पावर फैक्टर तो यूनिटी है, क्योंकि इमेजिनरी पार्ट कुछ है ही नहीं, पूरा का पूरा रेसिस्टिव ही आपको दिख रहा है, इमेजिनरी तो पार्ट है ही नहीं। तो इसमें लॉस तो होगा नहीं, क्योंकि इंडक्टर कैपेसिटर है, पावर फैक्टर यूनिटी है। तो इसका मतलब ये बेस्ट चीज होता है, ये आइडियल कंडीशन होता है कि नहीं। ये क्या होता है? आइडियल कंडीशन। जब भी Surge Impedance इस टाइप का रहे, this is called ideal condition. समझ गया, समझ गया ये चीज। तो अब अगर हम इसको लिखना चाहें तो आप इसको ऐसे भी तो लिख सकते हैं ना, आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं। तो Z S is equal to यहां पे क्या है, under root L by C, है कि नहीं। उसके बाद अगर देखो, अब यहां पे अगर लोड सपोज करो आप कनेक्ट कर देते हैं, ठीक है, और आइडियल में भी आइडियल चीज, अब लोड अब यहां पे सपोज करो Surge Impedance के बराबर ही हम कनेक्ट कर दिए, यहां पे लोड हम लोग Surge Impedance के बराबर ही कनेक्ट कर दिए, अब क्या होगा, ठीक है, अब आपको यह समझना है। तो सपोज करो इंसिडेंट वोल्टेज वीएस है, ठीक है, हम अभी यहां पे क्या पढ़ रहे हैं, तो Surge Impedance loading अब पढ़ रहे हैं हम लोग यहां पे, ठीक है। अब हम लोग पढ़ रहे हैं यहां पे surge impedance loading, surge impedance, surge impedance loading, यहां पे है Surge Impedance loading, ठीक है, this is surge impedance loading. तो अब अगर आप यहां पे देखेंगे इस केस में ये क्या है और ये यहां पे क्या है, वी आर, ठीक है। तो देखो ZS जो, अ, ट्रांसमिशन लाइन का Surge Impedance है 400 ओम के बराबर होता है ओवरहेड के लिए, अंडरग्राउंड के लिए 300, मतलब कितना 50 सॉरी। और ये, अ, लोड है वो टर्मिनेटेड है विथ इंपिडेंस ZS। तो V R by V S अगर आप यहां पे देखेंगे तो V R by V S यहां पे क्या है, तो V R by V S क्या है, होता है two Z L by Z L plus Z S होता है, two Z L by Z L plus Z S होता है, है कि नहीं। तो टू जेड एल तो मतलब two into Z S, Z L की जगह पे कितना है, जेड एस Surge Impedance के बराबर है ना, याद रखना, divided by two Z S, है कि नहीं। जेड, जेड एल भी तो जेड एस के बराबर है, तो मतलब ये दोनों कैंसिल होके 1 हो गया, ये दोनों कैंसिल होके 1 हो गया, मतलब V R is equal to यहाँ पे क्या है, वी एस है, है ना। अब जरा सा एक चीज अब नोटिस करो, अब जरा सा आप एक चीज नोटिस करिए, इतना बढ़िया चीज है यहाँ पे, मजा आ जाएगा, है ना। देखना अब इस केस में देखो, अगर लाइन को टर्मिनेट कर दिया हम Surge Impedance से ही, मतलब लाइन का इंपिडेंस Surge Impedance के बराबर ही हो गया, तो जो लोड का वोल्टेज है वी आर जो है वो वी एस के बराबर है। इसको हम लोग बोलते हैं फ्लैट वोल्टेज प्रोफाइल, है कि नहीं, फ्लैट वोल्टेज प्रोफाइल। सिमिलरली अगर I R देखेंगे तो वो भी किसके बराबर रहेगा, I S के बराबर। I R is equal to I S, मतलब फॉर्मूला पे देखना है आप लोगों को, है ना, ये डायरेक्ट फॉर्मूला पे पुट करना, I R is equal to I S आ जाएगा यहाँ पे, है ना। मतलब यहाँ पे ऐसा हुआ, यहाँ पे मेरा पॉइंट ये है कि जब भी इस टाइप का सिचुएशन आ जाए, जब भी इस टाइप का सिचुएशन आए, तो हम इसको बोलते हैं flat voltage and current profile, flat voltage and current profile. मतलब ऐसा है कि जब भी लोड जो है ना Surge Impedance के बराबर हो तो उसका मतलब वोल्टेज सेम ही रहेगा, V R equal to V S. इससे क्या फायदा होता है वो चीज हम आपको बताइए। बहुत आइडियल कंडीशन है यार, मतलब जैसे सपोज करो 100 किलोमीटर का लेंथ है, है ना, हर जगह वोल्टेज सेम है। अगर मान लो हम 50 लोड और कनेक्ट कर दें तो भी हर लोड के अक्रॉस वोल्टेज सेम ही रहेगा, हर जगह सेम ही रहेगा। तो ये तो बहुत अच्छी बात है ना। ये दुनिया में किसको खराब लगेगा, किस इंजीनियर को लगेगा कि हाँ ये खराब है, ये तो आइडियल कंडीशन है, ये तो बहुत अच्छी बात है, है ना। तो ये flat and, uh, flat voltage and current profile कब बनता है, जब load is terminated with impedance Z S, correct है, यहां पे जेड एस है। अब इसी में एक चीज और भी आप नोटिस करिए, इसी में एक चीज और भी आप नोटिस करिए। अब ये चीज यहां पे नोटिस करो कि यहां पे है जेड एस, यहां पे है जेड एस वन, और यहां पे भी इंपिडेंस कितना है, जेड एस ही है, जेड एस वन भी है, under root L by C. मतलब इसके लिए तो ये लोड की तरफ बिहेव करेगा ना, वेव है ना, तो जो सबसे पहले, जैसा कि पहले हम बता चुके हैं, जो सबसे पहले एनकाउंटर करेगा ना, लगेगा यही मीडियम है, तो इसके लिए तो ये लोड की तरह काम किया। तो जब जो देखो, जब लाइन और लोड का इंपिडेंस सेम रहता है ना, तो V R equal to V S है, वोल्टेज सेम रहता है। मतलब इसके ये इंपिडेंस और ये इंपिडेंस सेम है, इसके लिए ये लोड की तरह काम करेगा। मतलब जितना वोल्टेज यहां पे रहेगा उतना ही वोल्टेज यहां पे रहेगा, उतना ही वोल्टेज यहां पे रहेगा, है ना। इसके लिए ये लोड की तरह काम करेगा, तो मतलब जेड एस यहां पे, जेड एस यहां पे, तो मतलब यहां पे भी वोल्टेज सेम रहेगा। मतलब throughout the line voltage same रहेगा, throughout the line voltage same रहेगा। दिस इज आइडियल कंडीशन, ठीक है। तो Surge Impedance लगाने से हमारे आइडियल कंडीशन आ रहा है, करेक्ट है, ये चीज ध्यान में रखिएगा। ये तो आधी बात हुई है, अब यहां पे और भी चीज देखना है ना, अभी हम लोग और भी चीज देख रहे हैं। यहां पे आप देखिए, यहां पे इसको हम मिटा रहे हैं, इसको आप flat voltage and current profile मतलब ये होता है कि सपोज करो ये वोल्टेज और ये डिस्टेंस एक्स है, तो वोल्टेज हमेशा हर जगह सेम ही रहेगा, है ना। देखेंगे एमटेक में जाएंगे ना आप लोग, देखेंगे तो और भी चीज इसको डिटेल में आप लोग स्टडी करेंगे, करेक्ट है। अब उसके बाद यहां पे देखिए, अब यहाँ पे और भी चीज हम लोग देख रहे हैं, अब यहाँ पे और भी चीज हम लोग को देखना है। पावर अब यहाँ पे क्या होगा, है ना। अब यहाँ पे देखिए इसमें जो है ना जेड एस है, तो ये तो रेसिस्टिव टाइप का बिहेव कर रहा है ना, कोई लॉस वॉस नहीं है लाइन में, कोई लॉस वॉस नहीं है, ऑल्दो रेसिस्टिव आपको दिख रहा है लेकिन कोई लॉस नहीं दिख रहा है, इसलिए तो आइडियल कंडीशन है वो। अब अगर देखें पावर, पावर अगर हम लोग देखें पावर इन लोड, देखो क्या है, इसके अक्रॉस वोल्टेज क्या है, वी आर पर फेज, तो V, V R by root three है कि नहीं, पर फेज है ना। तो अगर सपोज करो वी आर लाइन का वोल्टेज है तो V R by root three per phase voltage square divided by Z S होना चाहिए, है कि नहीं। V R by root three square divided by Z S, ये पर फेज क्या है, तो थ्री फेज का पावर अगर देखें तो इंटू थ्री कर देंगे हम लोग, है कि नहीं। तो अब यहाँ पे देखें तो पी एल जो लोड में जो पावर जाएगा वो कितना रहेगा, तो थ्री थ्री कैंसिल, तो वी आर स्क्वायर बाय क्या हो जाएगा, जेड एस आ जाएगा। P L is equal to V R square by Z S, तो P L is equal to हमारे पास क्या है, V R square by Z S. Three phase power है, ये चीज नोटिस करिएगा आप लोग, ये थ्री फेज पावर है। P L is equal to मतलब P L is three phase power, इस चीज को याद रखना आप लोग, ठीक है। तो अब अगर यहाँ पे देखेंगे, अब यहाँ पे अगर देखें तो पी एल को क्योंकि जेड एस से टर्मिनेटेड है, जेड एस यहाँ पे भी है, जेड एस यहाँ पे भी है, तो यहाँ पे क्या होना चाहिए, V R equal to V S होना चाहिए, V R equal to V S होना चाहिए, तो V S square by Z S. अब देखो ये क्या है, power in load when load impedance is equal to surge impedance, correct है, वही है ना ये, power in load when load impedance is equal to surge impedance. कहने का मतलब power in load when load impedance is equal to surge impedance, इसी चीज को हम लोग बोलते हैं Surge Impedance Loading। समझ में आ गया? जब लोड इंपिडेंस Surge Impedance के बराबर हो तो उस लोड इंपिडेंस में जो पावर जाएगा ना वही Surge Impedance Loading होगा। कुछ है, कुछ भी नहीं है, सिंपल सा चीज है, पावर का फॉर्मूला है ये, है कि नहीं। आर यहां पे रहता तो वी स्क्वायर बाय आर हो जाता, जेड एस है तो V square by Z S हो गया, है कि नहीं। तो Surge Impedance का डेफिनेशन अगर आपको लिखना है तो लिख लीजिएगा, Surge Impedance Loading का, ठीक है, Surge Impedance Loading का डेफिनेशन है ना, when load impedance is equal to surge impedance, in that case power in, uh, load is called surge impedance loading, ठीक है, Surge Impedance Loading, Surge Impedance Loading फिर से हम बोल रहे हैं, ठीक है। तो इतना समझ में आ गया। तो Surge Impedance Loading हमारे पास क्या है, Surge Impedance Loading हमारे पास क्या है, surge impedance loading is equal to V S square by Z S, और वी एल अगर दिया रहे तो V L square by Z S. और इस कंडीशन में क्या होता है, फ्लैट वोल्टेज और करंट प्रोफाइल मिलता है, और इसको हम लोग क्या बोलते हैं, Surge Impedance Loading तो हो ही गया। और आप देखिए ये एक आइडियल कंडीशन है ना, ये एक आइडियल कंडीशन है जो कि हम बार-बार आपको बता चुके हैं, ये एक आइडियल कंडीशन है। तो ये आइडियल कंडीशन है, तो इसको हम लोग एक और भी नाम से नवाजते हैं, इसको हम लोग, इसको हम लोग बोलते हैं आइडियल पावर Ideal power transferred, ideal power transferred, आप इसको आइडियल पावर ट्रांसफर्ड भी बोल सकते हैं, कहीं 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 क्वेश्चन इस फॉर्म में आता है, या फिर इसको आप ये भी बोल देते हैं कि कभी कभी तो हम ये भी देखे हैं कि आइडियल पावर ट्रांसफर कैपेबिलिटी भी बोल देते हैं ना, तो ये इतना आ जाएगा V L square by Z S, ठीक है। इस सब चीज को ध्यान में रखना। अब यहाँ पे ऐसा है कि अगर लाइन लोड इंपिडेंस, अ, मतलब जो लोड इंपिडेंस है वो Surge Impedance के बराबर हो तो फिर क्या क्या होगा, क्या क्या चीज होगा, तो हम सब कुछ आपको बता रहे हैं, एक एक चीज बता रहे हैं, ध्यान से समझना, ये ध्यान से समझिएगा। ये सबसे पहला तो है flat voltage and current profile, flat voltage, flat voltage and current profile, flat voltage and current profile, very first चीज। सेकेंड है कि जब आपको पता है कि V S equal to V R है तो इसका मतलब वोल्टेज रेगुलेशन क्या है, जीरो है। बहुत अच्छी बात है, है कि नहीं। थर्ड, आपको ये पता है एक चीज कि यहाँ पे देखो, जब यहाँ पे जो इंपिडेंस है ना जेड एस, वो क्या है, under root L by C, purely resistive type. हम प्योरली रेसिस्टिव नहीं लिख रहे हैं, इस चीज को नोटिस करना, प्योरली रेसिस्टिव टाइप हम बोल रहे हैं, है ना। तो इसका मतलब लाइन का पावर फैक्टर क्या है, इसका मतलब लाइन का पावर फैक्टर यहाँ पे कितना होगा, यूनिटी होगा, है कि नहीं। रेसिस्टिव टाइप है तो लाइन का पावर फैक्टर यूनिटी होगा। इसका मतलब लाइन को रिएक्टिव पावर का रिक्वायरमेंट है ही नहीं, है ना। तो इसका मतलब no reactive power requirement, unity power factor पे है तो रिएक्टिव पावर का रिक्वायरमेंट तो नहीं होगा ना। No reactive power requirement, no reactive power requirement of line. देखो, लेकिन लाइन में कोई रिएक्टिव पावर नहीं है तो एनर्जी ट्रांसफर कैसे हो सकता है, है ना। तो एक्चुअली में ऐसा होता है, तो जो इंडक्टर को रिएक्टिव पावर चाहिए वो कैपेसिटर प्रोवाइड करेगा, जो कैपेसिटर को रिएक्टिव पावर चाहिए वो इंडक्टर प्रोवाइड करेगा। म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग हम बता चुके हैं पहले आपको, ठीक है। तो ये हो गया। फोर्थ, अब देखो, अब यहाँ पे क्योंकि लाइन में कोई लॉस नहीं है, नो लॉसेस इन लाइन, तो इसका मतलब क्या है, लाइन में जब कोई लॉस नहीं है तो इसका मतलब क्या है, एफिशिएंसी जो है वो क्या होगा, मैक्सिमम। एफिशिएंसी क्या होना चाहिए, मैक्सिमम। फिर और भी चीज आप देखिए, अब दूसरे कलर से, अब दूसरे कलर से और भी चीज देखिए। अब देखो, जब प्योरली इंडक्टिव या कैपेसिटिव सर्किट होता था तो आपको याद है फेज शिफ्ट होता था खाली, है ना। बीटा इक्वल टू क्या था, बीटा इक्वल टू क्या था, omega under root L one into C one था, याद है आपको, है कि नहीं। तो मतलब ये तो लॉसलेस लाइन है, आर और जी तो है नहीं इसमें, तो मतलब V S leads V R by कितना, बीटा। याद रखना ये चीज, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इस पे क्वेश्चन पूछा जाएगा। V S leads V R by beta, Same I S leads I R by beta, ठीक है, फेज शिफ्ट का चेंज, इतने का फेज शिफ्ट होगा। तो यही सब चीज। अच्छा, एक चीज इसमें और भी बहुत अच्छा है, इसमें एक चीज और भी बहुत अच्छा है कि ऐसा होता है ना, क्योंकि वोल्टेज हर जगह सेम है, throughout the transmission line same है, तो इंसुलेशन आपको टेंशन लेने की जरूरत, जरूरत नहीं होगी ना। फिर आपको, आपको पता है कि भाई, अ, जो है ना मुंबई या दिल्ली से कश्मीर तक एक ही वोल्टेज आएगा, तो एक ही टाइप का इंसुलेशन आप शुरुआत से लास्ट तक लगा सकते हो, है कि नहीं? आपको ज्यादा हर जगह चेंज करने की जरूरत है ही नहीं। तो ये भी एक एडवांटेज है, ठीक है। Uniform insulation, uniform insulation, uniform insulation, correct है। तो यही सब चीज है Surge Impedance Loading पे। तो Surge Impedance Loading क्या है आपको समझ में आ गया, V R square by Z S और V L square by Z S, है ना, ये सब चीज आपको समझ में आ गया। अब इसमें देखिए V R equal to V S कैसे हुआ, ये तो हम आपको बता चुके हैं ना, V R equal to V S कैसे हुआ, ये हम बताएँ या नहीं बताएँ? V R equal to V S कैसे होना चाहिए, हाँ ये शायद बता चुके हैं हम आपको, है ना। V R equal to V S कैसे हुआ ये चीज, और कुछ है भी नहीं, कुछ आप ऐसे भी अगर देखेंगे तुरंत अभी आप देख भी लो, तो V R by V S is equal to two Z L by Z L plus Z S होगा, है कि नहीं? तो ये वन आ जाएगा, तो V R is equal to V S आ जाएगा, है कि नहीं? तो, अ, ये चीज शायद बता चुके हैं। तो इतना है Surge Impedance Loading पे। इसमें और भी चीज है कि अगर कंपनसेशन करेंगे तो Surge Impedance Loading पे क्या फर्क पड़ेगा, और ये सब चीज आप पूरा याद रखिएगा, ये सब जो हम बात बताए हैं ये सब चीज पूरा याद रखिएगा आप लोग, ठीक है। तो ये आगे अब हम लोग देखते हैं कि कंपनसेशन करने से Surge Impedance Loading पे क्या फर्क पड़ेगा, क्योंकि GATE में उन सब टाइप का क्वेश्चन पूछता है। तो अब हम लोगों को यहाँ पे जो है ना ये देखना चाहिए कि कंपनसेशन अगर हम लोग करेंगे तो कंपनसेशन से Surge Impedance और Surge Impedance Loading पे क्या फर्क पड़ेगा। GATE में क्वेश्चन इस टाइप का पूछता है, है ना। तो उम्मीद है कि आपको ये सब एक एक चीज याद रखिएगा आप लोग, है ना, एक एक टर्म एक एक पॉइंट इंपॉर्टेंट है। तो देखो अब कंपेंसेशन से क्या होता है वो हम आपको बताना चाह रहे हैं। कंपेंसेशन अगर करेंगे तो Surge Impedance पे क्या फर्क पड़ेगा, ठीक है। तो कंपेंसेशन से Surge Impedance पे क्या फर्क पड़ेगा वो चीज हम आपको बता रहे हैं। कंपेंसेशन क्या होता है, जैसा कि हम वोल्टेज कंट्रोल में हम आपको बता चुके हैं कि, अ, जो है ना, अ, शंट में इंडक्टर लगा सकते हैं, शंट में कैपेसिटर लगा सकते हैं, वोल्ट पावर फैक्टर इंप्रूवमेंट के लिए शंट में कैपेसिटर लगाते थे, ठीक है। तो ये सब चीज का कंपेंसेशन होता है। तो उससे देखते हैं कि Surge Impedance पे क्या फर्क पड़ेगा। तो पहला केस आप सपोज करिए कि ऐसा हमारे पास जो ट्रांसमिशन लाइन का Surge Impedance, ये ट्रांसमिशन लाइन है, और ये सपोज करो यहाँ पे लोड है, जेड एस है, है ना। तो अब अगर यहाँ पे पूरे ट्रांसमिशन लाइन को हम ऐसा लिख सकते हैं ना, क्योंकि एक किलोमीटर का जितना Surge Impedance उतना भी तो उतना ही, मतलब पूरे लेंथ का Surge Impedance है कि नहीं, तो एक यूनिट से भी हम इसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो this is L one C one, है ना। तो यहाँ पे अगर जेड एस देखें तो जेड एस वन हम इसको बोल देते हैं, अभी पहले कंडीशन में जेड एस वन, तो this is equal to under root L by C, इसको हम लोग कर सकते हैं। अच्छा, इसी को हम लोग ऐसा भी लिख सकते हैं कि, अ, J omega L divided by J omega C, है ना, एल वन सी वन है, तो J omega L one by J omega C one. तो आप इसी को ऐसे भी लिख सकते हैं X L into X C, आप इसी को ऐसे भी लिख सकते हैं, Surge Impedance को भी को आप ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है। Surge Impedance loading अगर हम यहाँ पे देखें एस आई एल, तो ये क्या था, V square by Z S one यहाँ पे हो जाएगा, है ना, this is Z S one, ऐसा है। अब अगर हम लोग यहाँ पे देखें, अगर शंट कंपनसेशन करते हैं ना, तो फिर क्या होता है, तो सबसे पहला जो कंपनसेशन करेंगे हम लोग ए शंट कैपेसिटिव कंपनसेशन, उससे देखते हैं कि क्या फर्क पड़ता है इसमें। Shunt capacitive compensation, shunt capacitive compensation हम लोग ये देख रहे हैं कि इससे क्या फर्क पड़ेगा, इससे क्या होगा, करेक्ट है। तो देखिए आप क्या है, ये है हमारे पास ट्रांसमिशन लाइन, ठीक है। फिर उसके बाद ये, अ, जेड एस, ये इनिशियल जैसा था वैसा ही हो गया, एल वन और सी वन। अब अगर मान लो यहाँ पे एक सी एस एच हम लोग कनेक्ट, कनेक्ट कर दें, है ना, सी एस एच हम लोग कनेक्ट कर दें पावर फैक्टर को इंप्रूव करने के लिए या कुछ लोड के पैरेलल में, तो अब यहाँ पे ये जो होता है ना, अ, Surge Impedance या Surge Impedance loading पे क्या फर्क पड़ेगा, वो चीज हम लोग चेक करना चाह रहे हैं। तो अगर, अगर यहाँ पे सी इक्विवेलेंट हम लोग देखें तो क्या होना चाहिए, C plus C S H, C one plus C S H parallel में तो ऐसे ही होगा, है ना। तो सी वन को कॉमन कर लें तो one plus C S H by C one हम लोग कर सकते हैं, है कि नहीं। तो इसको हम लोग बोलते हैं fractional compensation, fractional shunt capacitive compensation. तो हम लोग इसको कैसे लिख सकते हैं, वन प्लस के सी एस एच, इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है। अच्छा, इसी को एक दो स्टेप और भी बढ़ा देते हैं ताकि आगे काम आए। इसी में अगर आप देखें, बस इतना ही है ऐसे तो, लेकिन एक दो स्टेप और भी देख लो। इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं, J omega C S H by J omega C one, है कि नहीं। इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं। कहने का मतलब इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं, C one one plus X X C one by X C S H, है कि नहीं। इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं। तो ये जो पार्ट होता है, ये जो पार्ट होता है किसी किसी क्वेश्चन में ऐसे भी रहता है, ये जो पार्ट होता है इसी को हम लोग बोलते हैं शंट कैपेसिटिव कंपेंसेशन, के सी एस एच, ठीक है। This is X C one by X C S H, है ना, या फिर इसी को आप लिख सकते हैं C S H by C one, correct है, आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं। तो अब आप यहाँ पे देखिए सी इक्विवेलेंट उतना आ गया, तो अब यहाँ पे Surge Impedance Z S two, अब अगर यहाँ पे देखें जेड एस टू, अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो Z S two equal to कितना होना चाहिए, L one by C one equivalent, है ना, सी वन इक्विवेलेंट है, L one by C one equivalent, तो मतलब ये कितना होना चाहिए, L one by C one, this is C one, C one, one plus K C S H, है कि नहीं। तो इसको आप कैसे लिख सकते हैं, इसको आप ऐसे लिख सकते हैं L one by C one, L one by C one, L one by C one under root one plus K C S H. मतलब अब आप देखो जेड एस टू को हम लोग लिख सकते हैं जेड एस वन, ये जेड एस वन है, under root L one by C one is Z S one divided by one plus K C S H, ठीक है। तो अब आप देखो अगर कैपेसिटिव कंपेंसेशन हम लोग कर रहे हैं, याद रखना ये चीज, शंट कैपेसिटिव कंपेंसेशन कर रहे हैं, तो जेड एस क्या हो रहा है, जेड एस डिक्रीज हो रहा है, है कि नहीं, Surge Impedance डिक्रीज हो रहा है, कैपेसिटिव कंपेंसेशन करने पे Surge Impedance डिक्रीज हो रहा है। जब Surge Impedance डिक्रीज हो रहा है तो इसका मतलब Surge Impedance लोडिंग क्या होगा, इंक्रीज होगा, Surge Impedance लोडिंग इंक्रीज होगा, V square by Z S two, तो Surge Impedance लोडिंग इंक्रीज होगा, है ना, जेड एस टू डिक्रीज होगा तो Surge Impedance लोडिंग इंक्रीज होगा। जब Surge Impedance लोडिंग इंक्रीज होगा तो इसी को तो हम लोग आइडियल पावर ट्रांसफर कैपेबिलिटी भी तो बोलते हैं ना। तो इसका मतलब Surge Impedance लोडिंग इंक्रीज होने का मतलब पावर ट्रांसफर जो है वो इंक्रीज होगा। जब पावर ट्रांसफर इंक्रीज होगा तो इसका मतलब डेल्टा इंक्रीज होगा, क्योंकि आपको पता है P is also P max sine delta, correct है, तो डेल्टा इंक्रीज होगा। तो शंट कैपेसिटिव कंपेंसेशन करने से क्या सब चीज होगा, तो ये चीज आप देख चुके हैं, है ना। याद रखना, एक एक पॉइंट हम बोल रहे हैं, बार बार बोल रहे हैं, तो इन सब एक एक चीज को आपको याद रखना है, ठीक है। अब नेक्स्ट देखते हैं शंट इंडक्टिव कंपेंसेशन से क्या होगा, ठीक है, शंट इंडक्टिव कंपेंसेशन नेक्स्ट देखो आप, याद रखिएगा ये चीज। अब next point is shunt inductive compensation, shunt inductive compensation, shunt inductive compensation, shunt inductive compensation. तो ये क्या होगा शंट इंडक्टिव कंपेंसेशन, ये भी देख लीजिए आप लोग। तो इसमें भी देखो, ये तो केस आप जानते ही हैं, आप ये मान लो इनिशियली हमारे पास ऐसा था ये, और ये यहाँ पे जेड एस वन है, है कि नहीं, जेड एस है सपोज करो, और ये एल वन सी वन। तो इस केस में जो जेड एस वन था वो क्या था, under root L one by C one, है कि नहीं। और Surge Impedance लोडिंग जो था इस केस में आप ये देख लो V square by Z S one हम लोग मान लेते हैं, this is Z S one, ठीक है। तो Surge Impedance लोडिंग शुरुआत में इतना है। अब अगर हम लोग शंट इंडक्टर पैरेलल में लगा दें तो अब यहाँ पे क्या होना चाहिए, शंट इंडक्टर अगर हम लोग पैरेलल में लगा, चलो इसी में हम लगा रहे हैं, अगर एल एस एच लगा दे तो क्या होना चाहिए, एल एस एच लगा देंगे तो हम लोग क्या हो जाएगा, तो वो भी आप देख लो बढ़िया से।
तो सी इक्विवेलेंट हम यहाँ पे निकालना है ना, तो सी इक्विवेलेंट देखें तो one by J omega C equivalent, ठीक है, ये दोनों पैरेलल में आपको दिख रहा है। ये क्यों कर रहे हैं, तो इसका इक्विवेलेंट हमको कैपेसिटेंस निकालना है ना, तो इक्विवेलेंट करके हम लोग देखते हैं ऐसे, तो one by C equivalent is J omega L S H into one by J omega C one divided by J omega L S H plus one by J omega C one, ऐसा हम लोग कर सकते हैं इसको। मतलब आप इसको कैसे लिख सकते हैं, तो J omega L S H divided by one minus omega square L S H C one, ऐसा कर सकते हैं हम लोग। अब आप एक काम करिए, देखिए one by J C equivalent है तो वन बाय करके करना पड़ेगा हमको, तो ये यहाँ पे कितना आना चाहिए, one by J C equivalent is equal to one divided by one divided by J करेंगे तो माइनस जे आ जाएगा ना ऊपर, तो minus J divided by omega L S H minus या प्लस यहां पे हो जाएगा। यहां पे क्या होना चाहिए, यहां पे, अ, जे मतलब जैसे माइनस ओमेगा स्क्वायर है ना, तो जे ओमेगा स्क्वायर हम लोग कर सकते थे इसको, जे, अ, जे ओमेगा का होल स्क्वायर, तो मतलब ये क्या रहेगा, J omega L S H से L S H cancel C one, ऐसा रहेगा ये, है ना। तो अगर आप इसको देखेंगे, अगर आप इसको देखिए तो अगर हम लोग C one by J omega C one अगर हम कॉमन करें यहां से, one by J omega C one अगर हम लोग यहां से कॉमन करें तो वन माइनस कितना रहेगा, one minus one by omega square C one L S H, है ना। मतलब आप इसको ऐसे कर सकते हैं, तो C equivalent is equal to C one one minus one by omega square, uh, L S H C one हो गया। और इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, एक सेकेंड, इसी को हम लोग बोलते हैं C one one minus K L S H, fractional shunt inductive compensation. GATE में जो क्वेश्चन रहेगा तो ऐसे रहेगा कि 30% शंट इंडक्टिव कंपेंसेशन हो गया तो के एल एस एच 0.3 रहेगा, है ना, 30% मतलब के एल एस एच 0.3, तो ऐसा हो गया। अब अगर आप देखेंगे तो अब अगर आप जेड एस टू यहां पे देखेंगे तो जेड एस टू यहां पे कितना होना चाहिए, under root L one by C equivalent, है कि नहीं। तो मतलब ये कितना रहेगा, under root L one by C equivalent करेंगे तो कितना रहेगा यहाँ पे, C one one minus K L S H, है ना। मतलब अब यहाँ पे ये कितना होना चाहिए, under root L one by C one divided by under root one minus K L S H. मतलब आप ये देखिए Z S one divided by one minus K L S H हो गया यहाँ पे, है ना। मतलब आप यहाँ पे देखो, अब इस केस में जेड एस तो इंक्रीज हो रहा है, इस केस में जेड एस तो इंक्रीज हो रहा है ना, डिनोमिनेटर में वन माइनस करके है तो ये तो वन, वन से कम ही आएगा ना, जीरो पॉइंट कुछ आएगा, तो ये अल्टीमेटली ज्यादा ही हो जाएगा जेड एस वन से, तो जेड एस तो इंक्रीज हो गया। जब जेड एस इंक्रीज हो गया तो Surge Impedance Loading डिक्रीज हो गया, Surge Impedance Loading डिक्रीज हुआ मतलब पावर ट्रांसफर जो है ना, आइडियल पावर ट्रांसफर कैपेबिलिटी जब डिक्रीज होगा तो पीई डिक्रीज हुआ, मतलब डेल भी यहाँ पे डिक्रीज हो जाएगा, जिसको लोड एंगल बोलते हैं हम लोग, है ना। तो इतना आपको समझ में आ रहा है, आप याद रखिएगा ये सब चीज, है ना।
कॉपी पे आप करते जाओगे ना तो आपको आसान ही लगेगा। और क्रैश कोर्स है लेकिन हमको पढ़ाना तो सब कुछ है, है ना। तो आप थोड़ा अगर स्पीड ज्यादा लगे तो स्लो कर लेना, स्लो लगे तो ज्यादा कर लेना। यूट्यूब में तो लग्जरी है आपके पास ये, है ना। तो इतना समझ में आ गया, shunt inductive compensation, shunt capacitive compensation. अब सीरीज कैपेसिटिव कंपेंसेशन करके देखते हैं कि क्या होगा, ये सब चीज याद रखिएगा, ठीक है। अब है series capacitive compensation, series capacitive compensation, series capacitive compensation, series capacitive compensation याद रखना, एक एक पॉइंट हम बोल रहे हैं आपको। सीरीज कैपेसिटिव कंपेंसेशन बहुत इंपॉर्टेंट है ये सब। देखो इनिशियली लाइन हमारे पास ये है Z S L one and C one. तो यहां पे अगर जेड एस वन हम लोग देखें तो Z S one is equal to under root L one by C one. Surge impedance loading अगर हम लोग यहां पे देखें तो V square by Z S one होगा यहां पे, है ना। अब अगर आप देखिए, अब अगर हम कैपेसिटिव कंपेंसेशन यहां पे करते हैं, ठीक है, यहां पे अगर हम लोग सीरीज में कैपेसिटेंस लगा दें हम यहाँ पे, जो कि हम आपको बताए हुए हैं क्या क्या होता है सीरीज में कैपेसिटेंस लगाने से, तो आप देखो एल वन है ना, सपोज करो सी एस ई है ये, सी एस ई है ये, है ना, और ये सी वन मतलब हाँ सी वन है ये, सी वन, और ये सपोज करो जेड एस है, करेक्ट है। तो अब अगर देखें तो आ, अगर इस केस में जेड एस टू टू हम लोग देखें तो क्या होना चाहिए, L equivalent divided by C one, है ना। इसमें जो सीरीज में है ये यहाँ पे एल इक्विवेलेंट होना चाहिए, है कि नहीं। तो मतलब अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो आप इसको एल इक्विवेलेंट हमको बेसिकली यहाँ पे पता करना है, ठीक है। तो वो भी देख लीजिए कैसे होगा। तो मतलब जे ओमेगा एल इक्विवेलेंट अगर हम लोग यहाँ पे देखें इस सर्किट से तो क्या होना चाहिए, J omega L minus J by omega C equivalent, C equivalent नहीं सी एस ई है यहाँ पे, सी एस ई है ना। मतलब अगर आप यहाँ पे जे ओमेगा एल को कॉमन कर लो तो one minus one by omega square L C S E है ना, ऐसा ही रहेगा। मतलब आप J omega L J omega को एल को जे ओमेगा जे ओमेगा को कैंसिल करके एल इक्विवेलेंट अगर हम लोग देखें तो एल वन माइनस के एल मतलब के सी एस ई हम लोग बोल सकते हैं। Fractional series capacitive compensation is K C S E, fractional series capacitive compensation is K C S E, बार बार हम बोल रहे हैं fractional series capacitive compensation GATE में इस टाइप का क्वेश्चन रहेगा। तो अब अगर हम लोग जेड एस टू देखें, अब अगर हम लोग जेड एस टू देखें तो जेड एस टू मतलब क्या होना चाहिए, एल इक्विवेलेंट तो L one minus K C S E divided by C है ना। मतलब यहाँ पे क्या होगा, under root L one by C one under root one minus K C S E. मतलब आप इसको कैसे लिख सकते हैं, Z S under root one minus K C S E. अब आप ये बताओ कि जेड एस रिड्यूस हुआ या नहीं हुआ, इस केस में Surge Impedance रिड्यूस हुआ या नहीं हुआ, हुआ, तो जेड एस यहाँ पे कम हो गया, तो जेड एस यहाँ पे कम हो गया तो एस आई एल यहाँ पे इंक्रीज हो गया, Surge Impedance लोडिंग यहाँ पे इंक्रीज हो गया। तो जब Surge Impedance लोडिंग यहाँ पे इंक्रीज हुआ तो पीई इंक्रीज हुआ और फिर डेल भी यहाँ पे इंक्रीज हो गया, है ना। इस सब चीज को थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा, एक एक चीज को। एक चीज और भी नोटिस करो, अगर कैपेसिटेंस यहाँ पे देखना सब सही ही है, मतलब कोई प्रॉब्लम तो नहीं है यहाँ पे, एक सेकेंड, ठीक है, सब समझ में आ रहा होगा आप लोगों को। ये सबसे पहला था, सबसे सब कुछ हम बता देना चाह रहे हैं। पहले था, सबसे पहला था शंट कैपेसिटिव कॉम्पेंसेशन, सबसे पहला था शंट कैपेसिटिव कॉम्पेंसेशन, उसके बाद था, अ, शंट इंडक्टिव कॉम्पेंसेशन, उसके बाद क्या है, अ, series capacitive compensation. Series inductive compensation भी कर सकते हैं, तो उसमें L equal to simply L one plus जो ऐड करेंगे वो हो जाएगा, ठीक है, अगर सीरीज इंडक्टिव कॉम्पेंसेशन देखें तो। तो इस टाइप का इन सब पे क्वेश्चन पूछता है, इन सब पे क्वेश्चन पूछता है। एक हम क्वेश्चन आपको दे रहे हैं, एक क्वेश्चन हम दे रहे हैं इसी में कॉम्पेंसेशन, अगर सपोज करो ऐसा करते, ठीक है, अगर ऐसा करते और ये यहाँ पे लोड है, सपोज करो ये L1 है, ये C1 है, ये CSE है और ये CSH है। अब यहाँ पे क्या होना चाहिए, तो अब यहाँ पे देखो कुछ भी नहीं है। अब अगर यहाँ पे देखें तो ZS2 जो है ZS1 तो रहेगा ही, और जब पैरेलल में हम लोग, मतलब जब सीरीज में हम लोग किए हुए थे कैपेसिटिव कंपेंसेशन, तो Z S one minus K C S E आया था, के सी एस ई। और जब पैरेलल में किए थे तो डिनोमिनेटर में पैरेलल में अगर, एक सेकेंड, ये एल एस एच है, जल्दी जल्दी के चक्कर में जो है ना ये एल एस एच है, ठीक है। तो वन माइनस, जब हम लोग, जब हम लोग, जब हम लोग ऐसा करते थे कि सीरीज में कैपेसिटिव कंपेंसेशन था, तो आप देख रहे हैं Z S under root one minus K C S E, one minus K C S E. जब पैरेलल में हम लोग शंट इंडक्टिव कंपेंसेशन करते थे तो उसमें वन माइनस के एल एस एच आता था, ठीक है। तो इस केस में ऐसा हो जाएगा, है ना। तो इन सब टाइप का क्वेश्चन आप लोगों से पूछा जा सकता है गेट वेट में, ठीक है। और इस पे एक एग्जांपल देखो, आप इस पे एग्जांपल देखो तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। एक एग्जांपल हम आपको बता रहे हैं यहाँ पे, एक एग्जांपल देखिए। A 200 kilo volt line, kilo volt line has L equal to, uh, 0.2 milli henry per kilometre and C is equal to 0.2 microfarad per kilometre, ठीक है, ऐसा है। तो अब आइडियल पावर ट्रांसफर कैपेबिलिटी यहाँ पे क्या होगा, आइडियल पावर ट्रांसफर कैपेबिलिटी यहाँ पे क्या होगा, ट्रांसफर कैपेबिलिटी अगर हम लोग देखें तो यहाँ पे क्या होगा, आइडियल पावर ट्रांसफर कैपेबिलिटी यहाँ पे क्या होना चाहिए, है ना। तो अगर आप यहाँ पे देखें, सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले हम लोग जेड एस निकालेंगे और वो क्या, क्या होना चाहिए, L by C, L one by C one भी कर सकते हैं पर किलोमीटर में तो, है ना। तो इसको आप सॉल्व करेंगे तो कितना आएगा, zero point two into ten to the power minus three divided by ये कितना आया, zero point two into ten to the power minus six. इसको आप सॉल्व करेंगे, जब ये सॉल्व हो जाएगा तो आइडियल पावर ट्रांसफर कैपेबिलिटी जो कि हम बता चुके हैं, आइडियल पावर ट्रांसफर कैपेबिलिटी अगर हम लोग देखें तो हम आपको बता चुके हैं क्या होना चाहिए, V square divided by Z S, है ना, ऐसा है क्वेश्चन। अब अगर इसी क्वेश्चन में ऐसा बोलता कि जो इंडक्टेंस है ना उसको कंपेंसेट कर दे रहे हैं हम लोग 30% से, ठीक है, तो कंपेंसेट 30% से कर दे रहे हैं, कैपेसिटिव कंपेंसेशन हम लोग 30% से कर दे रहे हैं। अब उस केस में क्या होता, अब उस केस में क्या होता, तो अब उस केस में L इक्वल टू क्या होता है, L equivalent 1 minus K C S C, है ना। तो L into one minus zero point three thirty percent से कर रहे हैं तो जीरो पॉइंट सेवन एल आ जाता है कि नहीं। और C तो उतना ही है, C, अ, तो जितना था पहले उतना ही है। तो अब ZS2 अगर हम लोग देखेंगे तो zero point seven, L divided by C one, L one by C one, तो ऐसे निकाल लेंगे जेड एस टू। अब जेड एस टू आ गया तो आइडियल पावर ट्रांसफर कैपेबिलिटी इस केस में भी हम लोग निकाल लेंगे, है कि नहीं। तो इस टाइप का क्वेश्चन आप लोगों से पूछा जाएगा। हो सकता है कि आपको, अ, ज्यादा लगे कि हाँ भाई ये इतना ज्यादा फॉर्मूला ये है, अदरवाइज जब आप करेंगे ना कॉपी पे, जब आप पढ़ेंगे ना आराम से बैठ के सीरियसली सिंसियर, मतलब एक सिंसियरिटी से, तो फिर आप लोगों को ये सब बहुत आसान लगेगा, बहुत आसान होता है ये, है ना। तो उम्मीद है कि आपको ये Surge Impedance Loading समझ में आ गया, आपको ट्रांसमिशन, रिफ्लेक्शन, रिफ्लेक्शन समझ में आ गया, है कि नहीं। इन सब पे क्वेश्चन पूछा जाएगा, एक एक चीज आपको याद रखने की जरूरत है, है ना। और इस पे जब क्वेश्चन करेंगे तो आपको और भी अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। पढ़ाई करो अच्छे से, हमेशा अपना 100% दो, जो होगा देखा जाएगा, ठीक है। Thank you, पढ़ाई करो।